और ह्यूमन फिजियोलॉजी का chapter breathing and exchange of gases. So ये जो नोट्स यहाँ पर हैं, इन नोट्स के अंदर टोटल 31 पेजेस अपने पास हैं। इसका मतलब अप्रॉक्सीमेटली ये चैप्टर हमको डेढ़ घंटे के अंदर फटाफट ख़त्म करना है। 31 पेजेस, 90 मिनट्स, यानी अप्रॉक्सीमेटली 3 मिनट्स ईच अपने पास यहाँ पर होगा। ठीक है, अगर मेरी कैलकुलेशन सही है तो। चलो, सो, ये चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अ, चलिए जी, ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, सभी स्टूडेंट्स के अंदर एकदम पूरा अच्छे से जोश होना चाहिए। आ, किसी भी तरीके से आपको मतलब ऐसे नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नोट्स जो हैं वो प्रोवाइड किए जाएँगे। आपका जो मेन फोकस रहना चाहिए, दैट फोकस शुड बी सामने अपनी अपनी सभी लोग क्लास इलेवेंथ की NCERT खोल लेंगे। उस NCERT का आपको हर पॉइंट यहाँ पर याद कराया जा रहा होगा, हर चीज़, हर सिंगल वर्ड आपके पास यहाँ पर कवर हो रहा होगा। तो अपनी NCERT सामने खोल के बैठ जाओ और किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत तुमको नहीं आएगी, सब कुछ कवर हो जाएगा। नोट्स बनाने के ऊपर फोकस मत करना। दूसरा, एक रफ नोटबुक साइड में खोल लेना ताकि अपने पास नींद ना आ जाए, लेकिन डेढ़ घंटे के अंदर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। दिस इज माय अप्रॉक्सीमेट, ऊपर नीचे 10 मिनट ऊपर नीचे अपने पास हो सकती हैं। So I am going to start breathing and exchange of gases. Okay जी, सुनिए ध्यान से। सो, हम लोग एक बहुत ही अपनी लाइफ के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस कर रहे होते हैं, दैट इज ब्रीद करना, सांस लेना और सांस छोड़ना। सांस जब हम लेते हैं तो हम कहते हैं कि हम बॉडी के अंदर ऑक्सीजन लेकर जा रहे हैं, क्योंकि हमारी बॉडी को कॉन्टिन्यूअसली बाहर से ऑक्सीजन की जरूरत होती है, ठीक है। और ये बात भी हमको पता है कि हमारी बॉडी के अंदर बहुत एक प्रोसेसेस होने की वजह से जितनी भी बॉडी में हमारी प्रोसेसेस होती हैं उन्हें हम मेटाबॉलिक प्रोसेसेस कहते हैं। हमारी मेटाबॉलिज्म अंदर की जितनी भी एक्टिविटीज हैं उनके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड अपने पास यहाँ पर रिलीज हो रही होती है सेल्स से, अलग-अलग सेल से, और उसको हमें बाहर निकालना होता है, इसीलिए हम ब्रीदिंग करवा रहे होते हैं। इतनी छोटी सी बात हमको बचपन से पता होती है कि हमें ऑक्सीजन अंदर लेनी है और कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे लिए हार्मफुल है वो हमें बाहर छोड़नी है। ये बिल्कुल सिंपल सी चीज है जो हमको हमेशा पता होती है, ठीक है जी।
तो हमारी बॉडी के अंदर दो तरीके की प्रोसेसेस चल रही होती हैं। क्या क्या? एक होती है कैटाबॉलिक प्रोसेस और दूसरी होती है एनाबॉलिक प्रोसेस। अब आपने देखा होगा कैट, पढ़ाई लिखाई छोड़ो, कैट के बारे में सोचो। कैट मतलब बिल्ली। बिल्ली क्या करेगी, हर चीज को तोड़ मोड़ के छोटा कर देगी, एकदम तोड़ के तोड़ के छोटा अपने पास खराब कर देगी। तो इसका मतलब जो रिएक्शंस में बड़ी चीज छोटे पार्ट्स में टूटने वाली है उन्हें हम कहते हैं कैटाबॉलिक रिएक्शंस। और दूसरा मेरे पास होता है एनाबॉलिक रिएक्शन, मतलब जिससे छोटी-छोटी से अपने पास बड़ा कोई प्रोडक्ट बन रहा है उसे कहते हैं एनाबॉलिक रिएक्शन। तो हमारी बॉडी के अंदर जो हमने रोटी खाई वो छोटे-छोटे पार्ट्स में भी टूट रही है और काफी सारी चीजें एक साथ आ रही हैं, आकर मिलकर एक बड़ी चीज भी अपने पास बन रही है। तो हमारी बॉडी में कैटाबॉलिक रिएक्शंस भी हो रहे होते हैं, एनाबॉलिक रिएक्शंस भी हो रहे होते हैं। मेरा जो फोकस यहाँ पर है वो कैटाबॉलिक रिएक्शन के ऊपर है। क्यों? क्योंकि मैं जानना चाहती हूं कि जो हम बोले जा रहे हैं कि हमको ऑक्सीजन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, वो क्यों चाहिए भाई साहब तुमको, क्या करोगे उस ऑक्सीजन का? ठीक है, तो मान लो मैंने जैसे कि ग्लूकोज खाया, कुछ न्यूट्रिएंट्स खाए, कुछ खाना अपने पास यहां पर खाया, ओके, खाना खाया। अब मुझे वो खाना क्यों खाती हूं? सबको पता है कि हमारे पास उस खाने से हमको एनर्जी मिलती है, जिस एनर्जी से मैं तुमको पढ़ा रही हूं, उस एनर्जी से तुम क्लास अटेंड कर रहे हो। तो बहुत सारी चीजें मेरे पास यहाँ पर उस एनर्जी की वजह से हो रही हैं। और ये ब्रेकडाउन, ये एनर्जी जो रिलीज करवाता है, उस रिलीज करवाने में ऑक्सीजन का रोल होता है। और यहां पर CO2 भी बन रही होती है जो हार्मफुल होती है, उसको हमें बाहर निकालना पड़ता है। कैसे ऑक्सीजन का रोल होता है ये जब हम प्लांट फिजियोलॉजी पढ़ रहे होंगे ना तब और बेटर चीजें अपने को समझ में आएंगी। लेकिन अभी बस इतना समझ लो कि न्यूट्रिएंट्स से जब एनर्जी अपने पास बन रही होगी, ऑक्सीजन की वजह से अपने पास वो निकल रही होगी एनर्जी। जो खाना हम खा रहे हैं उससे जो एनर्जी हम बनवा रहे हैं उसमें ऑक्सीजन का रोल होता है। और अगर अपने पास एनर्जी नहीं है तो भाई साहब जिंदगी में कुछ नहीं होना अपने से, ना हम पढ़ सकते ना हम पढ़ा सकते। तो एनर्जी जरूरी है, एनर्जी ऑक्सीजन उसमें रोल प्ले कर रही है, तो भाई फिर तो ऑक्सीजन से इंपॉर्टेंट चीज कुछ है ही नहीं। इसका मतलब ऑक्सीजन को अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ना, ये दो चीजें मेरी बॉडी में हो रही हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? ब्रीदिंग कहते हैं, सांस लेना। ऑक्सीजन का और अंदर लेना और कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर छोड़ना। ब्रीदिंग क्या होता है, तुम हर रोज ब्रीद करते हो, सांस लेते हो, मैं इस पे टाइम वेस्ट नहीं करने वाली। एक होता है रेस्पायरेशन। बहुत लोगों को लगता है ब्रीदिंग और रेस्पायरेशन सेम चीजें हैं, नहीं। ब्रीदिंग का मतलब है कार्ब ऑक्सीजन अंदर ले ली, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ दी, that's all, this is breathing. Respiration का मतलब है जब वो अंदर ले जाई हुई ऑक्सीजन उस ग्लूकोज पर काम करेगी, उससे एनर्जी रिलीज करवाएगी, तब वो रेस्पायरेशन कहलाएगी। तो जो एनर्जी रिलीज होती है, जो वो पूरी प्रोसेस खत्म होती है, तब उसको रेस्पायरेशन कहते हैं। लेकिन सिर्फ O2 CO2 का एटमॉस्फेयर के साथ जो एक्सचेंज होता है उसे ब्रीदिंग कहते हैं। जब मैं आपको रेस्पायरेशन इन प्लांट्स पढ़ाऊंगी तब आपको डिटेल में चीजें समझ भी आ जाएंगी। और मैंने कोई बात बोल दी कि मैं इसको पढ़ाऊंगी तो आप उसको छोड़ देना, बेशक आपको वो उतना ढंग से समझ में ना आए, क्योंकि हम उसको बहुत डिटेल में ढंग से कर रहे होंगे, आपको हर चीज एक एक वर्ड आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन मोटी मोटी अपने पास बता दी, फिर से एक बार सारी चीजें रिवाइज कर लेते हैं, देखते जाइए। तो मेरी बॉडी के अंदर बहुत सारे रिएक्शंस हो रहे होते हैं, जो कैटाबॉलिक रिएक्शन भी होते हैं, एनाबॉलिक भी होते हैं। मैं कैटाबॉलिक रिएक्शन की बात कर रही हूं जिसमें हम ग्लूकोज को, जो खाना हमने खाया उसको तोड़वा कर एनर्जी अपने पास बनवाएंगे बहुत सारी एक्टिविटीज परफॉर्म करने के लिए। उसमें किसका रोल होता है? ऑक्सीजन का होता है। इसी दौरान सेल्स कार्बन डाइऑक्साइड बना रहे होते हैं जो हार्मफुल होती है, तो इसका मतलब एनवायरनमेंट से मुझे कॉन्टिन्यूअसली ऑक्सीजन चाहिए और सेल्स को कॉन्टिन्यूअसली कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करनी होती है जो मुझे बाहर भेजनी है। So this exchange of oxygen and carbon dioxide जो एटमॉस्फेयर के साथ हम यहां पर कर रहे हैं इसे ब्रीदिंग कहा जाता है। लेकिन एनर्जी बनवाने के लिए जब उस ऑक्सीजन को हम रोल प्ले कर रहे होते हैं उसे रेस्पायरेशन कहते हैं। मैं फिर बोल रही हूं, हम जब रेस्पायरेशन इन प्लांट्स पढ़ेंगे तब आपको रेस्पायरेशन का मतलब ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। अभी बस आपको इतना पता होना चाहिए कि मेरे पास ब्रीदिंग क्या है, ये ऑक्सीजन को बाहर निकालना, कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेना, दैट्स ऑल। अब बात करते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के बारे में, ठीक है। किसके बारे में? रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के बारे में। ध्यान से देखते जाना। तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन जो होते हैं वो एनिमल के ऊपर डिपेंड करते हैं। अलग-अलग एनिमल के अंदर अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टाइप के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स मेरे पास यहाँ पर होते हैं। सुनना आप ध्यान से।
सबसे पहली बात, कोई एनिमल धरती पर रहता है जैसे हम, तो हमारे अंदर जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन है वो लंग्स है। फिशेस पानी में रहती हैं तो उनको पानी से ऑक्सीजन मांगनी पड़ेगी, तो उसको कुछ और टाइप का रेस्पिरेटरी ऑर्गन चाहिए। तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन कैसा होगा वो हैबिटेट के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। दूसरा, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर, कौन कितने पुराने जमाने का है। अब हम तो एकदम नए मॉडिफाइड लोग हैं, तो हमारी तो छोटी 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 चीजें मिलकर बड़े बड़े ब्रोंकियल, सॉरी बड़े बड़े लंग्स बन गए। लेकिन जो लोअर इन्वर्टिब्रेट्स मेरे पास हैं, जो इंसेक्ट्स हैं, वो अभी उतने डेवलप नहीं हो पाए, तो उनके अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन डिफरेंट होंगे। तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन कैसे होंगे, ये एनिमल के हैबिटेट पे, उसके लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, इन दो चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि नंबर वन, जो मेरे पास लोअर इनवर्टिब्रेट्स हैं, बिल्कुल एकदम लो, स्पंजेस, स्पंज चिक चिक चिक, दूसरा सिलेंट्रेट्स, तीसरा फ्लैटवॉर्म्स। तो ये लोअर इनवर्टिब्रेट्स हैं। ये बोले भाई साहब ये ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड की अदला बदली करने के लिए अपने पास तो है नहीं कि हम अलग से एक ऑर्गन बनाएं, हम तो स्किन से ही करवा लेंगे। तो ये क्या करते हैं, ये अपने पास कार्बन डाइऑक्साइड और O2 का जो एक्सचेंज है वो अपने बॉडी के सरफेस से सिंपल डिफ्यूजन से ही करवा लेते हैं कि अंदर का-, अ, अ, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ गई, बाहर कार्बन डाइऑक्साइड कम है, बाहर भेज दो, अंदर ऑक्सीजन कम है, बाहर ऑक्सीजन ज्यादा है, अंदर भेज दो। डिफ्यूजन की प्रोसेस बॉडी के सरफेस से। कहेंगे भाई साहब हमारे पास ऑलरेडी बहुत ऑर्गन है, वही नहीं हमारे संभल में आ रहे, अब ये ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड अदला बदली तो करनी है, इसके लिए हम अलग से ऑर्गन नहीं बना पाएंगे, हम बॉडी के सरफेस से ही करा लेंगे। हमने कहा ठीक है भाई साहब, ठीक है। फिर दूसरा अपने पास आया अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म बोला मेरे देश की मिट्टी, मे-, मेरे देश की मिट्टी ने मेरी स्किन, मेरी क्यूटिकल, आ हा हा क्या चिकनी बना दी है, मैं क्यों किसी और चीज को इसी से क-, बोल दूंगा, यही मेरा सारा का सारा ऑक्सीजन का सब एक्सचेंज कर देगी। तो अर्थवॉर्म के अंदर मॉइस्ट क्यूटिकल से सारा एक्सचेंज हो रहा होता है। लोअर इनवर्टिब्रेट्स जैसे कि sponges, coelenterate, flatworm, simple diffusion, earthworm moist cuticle, ठीक है। उसके बाद अपने पास आते हैं, अभी याद कराऊंगी सारे, टेंशन ना लेते जाना, सुनते जाना पहले फटाफट। उसके बाद आते हैं इंसेक्ट। तो इंसेक्ट के अंदर ट्यूब का एक नेटवर्क होता है, तुम खुद सोचो, इंसेक्ट अपने छोटे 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 इंसेक्ट हैं, वो खुद बेचारे ऐसे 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 होते हैं, कहीं उनके बाल जुड़े हुए हैं, कहीं कुछ जुड़े हुए हैं, और बाकी तुम याद भी करोगे तब तुमको पता भी चल जाएगा। इनके अंदर क्या होती हैं, ट्यूब्स देखने को मिलती हैं, जिन्हें हम कहते हैं ट्रैकियल ट्यूब्स। अब थोड़े थोड़े जैसे हमारे लंग्स में हम ट्रैकिया पढ़ते हैं, है ना, तो वैसे वैसे नाम आने शुरू हो गए। अब जैसे जैसे हम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बढ़ाते जा रहे हैं, वैसे वैसे लंग्स के तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं। तो इंसेक्ट्स में ट्रैकियल ट्यूब्स मेरे को देखने को मिलेंगी। उसके बाद गिल्स होते हैं, सबको पता है, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स में, पानी में रहने वाले उसमें, तो एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स में अपने पास जो फिशेस हैं, फिशेस के अंदर, हमारे जो मोलस्क्स हैं, मोलस्क्स के अंदर, तो उनके अंदर गिल्स देखने को मिलते हैं। और गिल्स प्रॉपरली इनमें ब्लड सप्लाई होती है, तो इन्हें हम वेस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर्स कहते हैं। कई जगह पर आपको वर्ड यूज होगा वेस्कुलराइजेशन, वेस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर्स, मतलब जिनमें ब्लड सप्लाई प्रॉपर पहुंची हुई है। So gills are special vascularised structures. अब जब, जब ये चैप्टर खत्म हो जाएगा तब तुमको समझ में आएगा कि ब्लड सप्लाई क्यों आ रही है यहाँ पे, ठीक है। फिर अपने पास फिफ्थ नंबर पे लंग्स जो हमारे अंदर हैं, ये भी क्या है, वेस्कुलराइज्ड बैग है। किसमें मिलते हैं? टेरेस्ट्रियल फॉर्म में, जो धरती पर रहते हैं लोग। किस किस में? जैसे कि बर्ड्स, जैसे कि रेप्टाइल्स, जैसे कि मैमल्स, और ये अच्छे खासे डेवलप्ड होते हैं। Last but not the least is the frog. Frog है एम्फीबियन, लंग्स भी, गिल्स भी, और अपनी मॉइस्ट स्किन से भी ये रेस्पायर कर सकता है, सांस ले सकता है। इसी के साथ हमारे पास जितने भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं वो खत्म होते हैं। एक बार फटाफट अब सब लोग मेरी तरफ देखेंगे। अपनी वेस्कुलराइज्ड का मतलब होता है कनाबार खुशी, जिसमें ब्लड सप्लाई पहुंची हुई हो, वेस्कुलराइज्ड का मतलब, ठीक है। सुनते जाना। और इसे हम क्यूटेनियस, अब अपना फ्रॉग क्यूट सा है तो इसे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कह देते हैं। बड़ा क्यूट आदमी है भाई। बाकी अपन फ्रॉग डिटेल में पढ़ेंगे ही तो हो ही जाएगा। देखते जाना ध्यान से, फटाफट से याद करते हैं सब लोग, उसको बंद कर दो, सुनते जाना। सो, मेरे पास यहां पर क्या है, फटाफट से अपने पास यहां पर देखेंगे। सबसे पहले मेरे पास यहां पर है लोअर इनवर्टिब्रेट्स। लोअर इनवर्टिब्रेट्स बोले भाई मेरे को अलग से बनाने की हिम्मत नहीं है, मैं तो अपनी सरफेस से ही डिफ्यूजन से सब कुछ चेंज करा लूंगा। स्पंजेस में, सिलेंट्रेट्स में, फ्लैटवर्म्स में। उसी के जैसे अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म बोले अर्थ, मेरे देश की मिट्टी एकदम चिकनी बना दी है, मेरी इतनी ग्लासी स्किन हो गई है, मॉइस्ट क्यूटिकल।
इंसेक्ट्स ट्यूब, ट्रैकियल ट्यूब। उसके बाद अपने पास यहाँ पर क्या आता है, हमारे पास आता है इंसेक्ट्स और दूसरा आता है सॉरी, अ, गिल्स और दूसरा लंग्स। गिल्स लंग्स हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। गिल्स के अंदर अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, फिशेस के अंदर हमको, एक्वाटिक आर्थ्रोपोड्स में, मोलस्क्स में। लंग्स की किसमें, जो धरती पे रहने वाले हैं, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, मैमल्स। दोनों की दोनों चीजें क्या हैं, वेस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर है। गिल्स भी वेस्कुलराइज्ड, लंग्स भी वेस्कुलराइज्ड, मतलब दोनों में ब्लड सप्लाई पहुँची है। और फ्रॉग है एकदम क्यूट सा, क्यूटेनियस, तो उसमें मॉइस्ट स्किन हमको देखने को मिलेगी। तो अपने पास पुराने क्या थे, फटाफट देख लेते हैं। जो हमारे पास रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स हैं, फिर से आईज क्लोज करके मेरे साथ रिवाइज करो। किसके ऊपर डिपेंड करते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स? हमारे एनिमल पे डिपेंड करते हैं, उसके हैबिटेट पे, उसकी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पे। नंबर वन, लोअर इनवर्टिब्रेट्स। तो लोअर इनवर्टिब्रेट्स बोले सिंपल डिफ्यूजन से ही सब कर लेंगे, स्पंजेस, सिलेंट्रेट्स, फ्लैटवॉर्म्स। अगला earthworm, earthworm moist cuticle, insect tracheal tubes, gills and lungs एक साथ, दोनों के दोनों वेस्कुलराइज्ड। ये धरती पे रहने, ये अपने पानी में रहने वाले, ये धरती पे रहने वाले। और फ्रॉग एम्फीबियन मॉइस्ट स्किन से भी कर सकता है। आई होप यहाँ तक पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा। सामने NCERT खोल के देख लो, हमने बिल्कुल एकदम प्रॉपरली हर चीज कवर कर ली है, ठीक है, कुछ भी अपन ने अपने पास यहाँ पर नहीं छोड़ा। अब आता है इस चैप्टर में जो हमको मेन पढ़ना है, वो मेन है human respiratory system. And three D diagram अपने पास इसके लिए है, और वो थ्री डी डायग्राम मेरे हो तुम सब लोग सामने अपनी बॉडी को इमेजिन करना स्टार्ट करेंगे और ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम अपनी बॉडी पर ही याद करना शुरू करेंगे। करते जाओ फटाफट। सबसे पहले यहां से सबको पता है नाक के ऊपर एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स दिख रही हैं, ठीक है। उसके बाद एक पाथवे सा नाक का नेजल पैसेज दिख रहा है। फिर अंदर यहां पर एक शायद चैम्बर सा खुलता होगा जहां पे ये वाला पाथ, ये वाला पाथ दोनों मिलते होंगे, ऐसे एक बड़ा सा चैम्बर खुल जाता होगा, नेजल चैम्बर। फिर नेजल चैम्बर यहां फेरिंग्स में मिलता है और इधर फूड पाइप खुलती है और लैरिंग्स खुलता है। फूड पाइप और लैरिंग्स। फूड पाइप जो डाइजेशन चैप्टर हमको पढ़ना था लेकिन वो हमारा डिलीट कर दिया। और एक खुलता है अपने पास यहाँ पर लैरिंग्स। लैरिंग्स से ही आगे हम चीजें अपनी ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम की पढ़ रहे होंगे। फिर से याद करते हैं, लिप्स के ऊपर पेयर किसका? एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स। एक्सटर्नल नॉस्ट्रल से नेजल पैसेज, नेजल पैसेज अंदर नेजल चैम्बर, नेजल चैम्बर के अंदर फेरिंग्स। अब फेरिंग्स में कॉमन होता है फेरिंग्स, वहां फूड भी होती है, वहां एयर भी होती है। इसीलिए कहते हैं बेटा खाना खाते टाइम बात मत करा करो, क्योंकि वो दोनों कॉमन है, एयर भी और फूड भी। ऐसा ना हो कि तुम खाना खा रहे हो और बात कर रहे हो तो तुम्हारा अब सांस भी ले रहे हो साथ में और खाना भी खा रहे हो साथ में, तो हो सकता है कि तुम्हारा फूड विंड पाइप में चला जाए, तो वो विंड पाइप में ना चला जाए, इसीलिए हम कहते हैं चुपचाप खाना खाओ, बोल बोल के खाना मत खाओ। तो फेरिंग्स क्या होता है? कॉमन होता है। उसके बाद इसोफेगस अलग हो जाती है, फूड पाइप जो कहाँ जाएगी? स्टमक में जाएगी, इंटेस्टाइन में जाएगी, वहां सब जाएगी। दूसरा हो जाता है लैरिंग्स, जो कहाँ जाएगा? इन लंग्स में जाएगा। जो अपने दोनों लंग्स हैं वो लंग्स में जाएंगे अपने पास। लैरिंग्स से कैसे अपने पास लंग्स जाएंगे, कैसे होंगे, वो अभी देखते हैं हम। तो मैंने क्या बोला, ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम शुरू करा। सबसे पहले क्या था? लिप्स के ऊपर एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स का पेयर, फिर नेजल पैसेज, फिर नेजल चैम्बर, फिर अपना फेरिंग्स जो फूड और एयर के लिए कॉमन है, और फाइनली इसोफेगस और लैरिंग्स अलग-अलग हो जाएंगे। अब ये लैरिंग्स क्या है, फील करके देखो। यहां ऐसे ऐसे बोलो, आ, यहाँ पे आ करने पे तुमको ऐसे फील हो रहा है, यहाँ पे सेंसेशन सी, सेंसेशन फील हो रही है, आ करके देखो, आ हो रही है सेंसेशन। तो इसका मतलब तुम्हारी जो साउंड आ रही है वो शायद यही इस लैरिंग्स से ही आ रही है। साउंड प्रोडक्शन में हेल्प करता है लैरिंग्स, इसीलिए हम इसको साउंड बॉक्स भी कहते हैं। लड़कों में ना कई बार ऐसे बहुत बड़ा होता है एडम्स एप्पल, आपके NCERT में मेंशन नहीं है लेकिन वैसे बता रही हूँ, एडम्स एप्पल फिर उसको हम कह देते हैं। लड़कों में देखा होगा उसमें अच्छा खासा उनका बड़ा सा यहाँ दिखता है प्रॉपर ऐसे, है ना। लड़कियां तो देखते ही जिन ऐसे हो जाती है, हाय वैसे मैं सख्त हूँ पर यहाँ मैं पिघल गई, क्यों? अच्छा, ये कैसा होता है? ये कार्टिलेजिनस बॉक्स होता है। देखो एक होता है अपने पास बोनी पोर्शन, जो बोन्स होती हैं, बोन्स एकदम टाइट होती हैं, लेकिन जो चीजें कंपैरेटिवली सॉफ्ट होती हैं ना, कार्टिलेज की बनी होती है, तो ये कार्टिलेजिनस है। ऐसा तो नहीं ना बहुत टाइट सा अपने पास है, तभी तो गला घोट के मार पाते हैं, नहीं तो मार ही नहीं पाते, एकदम टाइट टाइट होता। तो ऐसे याद रखो मोटा मोटी हमारी बॉडी के अंदर जितनी भी चीजें आपको मिलेंगी ना, हर जगह पे मैं एक ही वर्ड यूज कर रही होंगी, कार्टिलेजिनस, कार्टिलेजिनस, कार्टिलेजिनस। तो ये कैसा बॉक्स होता है? कार्टिलेजिनस बॉक्स होता है। अब तुम मुझे कहोगे अच्छा अगर ये लैरिंग्स है और आपने बोला इधर इसोफेगस है, इन दोनों का एक कॉमन पोर्शन फेरिंग्स था, जब हम खाना खा रहे हैं वो खाना इस लैरिंग्स में क्यों नहीं जा रहा? तो मैंने कहा तो कोई गेट होगा, गेट होगा तो सीधी सी बात है, इसीलिए अपने पास नहीं जा रहा खाना। ठीक है, तो इस पोर्शन को, गले में है ये पोर्शन, तो इस पोर्शन को कहते हैं ग्लॉटिस। और ग्लॉटिस के ऊपर एक गेट है जिसे कहा जाता है ईपीग्लॉटिस। ये भी कार्टिलेजिनस है, एक कार्टिलेजिनस फ्लैप है जो फूड इसमें एंटर ना कर जाए इसीलिए कवर कर रहा होता है। खत्म। सबसे पहली बात अब याद करते जाते हैं। मैं आपको यहाँ पर, बहुत लोग नए होंगे उनको पता नहीं होगा, I am a national international level artist, so मैं जितनी भी ड्राइंग्स यहाँ पर बना रही होंगी आपको बहुत इनसिक्योर फील हो सकता है, so don't feel bad about that, but I am an international level artist, so you know. ये है हमारे लिप्स, ठीक है, ये है हमारी सबसे पहले नॉस्ट्रिल्स। नॉस्ट्रिल्स के बाद ये क्या है, दो नेजल पैसेज। नेजल पैसेज कहाँ खुल रहा होगा, नेजल चैम्बर के अंदर। नेजल चैम्बर के बाद इधर अपने पास एक, इधर नीचे टंग है मेरी, ये मेरी टंग, हंसेगा नहीं कोई, इंटरनेशनल लेवल आर्टिस्ट ऐसे ही होते हैं, ठीक है। आधे लोग कह रहे हैं डैम अमेजिंग, अभी देखते जाना तुम मेरा इंटरनेशनल लेवल आर्टिस्ट गिरी। फिर ये क्या है, फैरिंक्स, जहां पर फूड और एयर दोनों कॉमन है। फिर अपनी इसोफेगस अलग खुल जाएगी, ये क्या हो गई, इसोफेगस। इधर अपने पास क्या है, लैरिंग्स, लैरिंग्स साउंड बॉक्स भी है। <laughs> इधर क्या है, ग्लॉटिस, खाना इसमें ना घुस जाए, इसके ऊपर एक कार्टिलेजिनस फ्लैप है, उसे क्या कहते हैं, ईपीग्लॉटिस। <laughs> लग रहा है ना तुमको डायग्राम दिख रहा होगा, मुझे और कुछ समझाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, तुमको साफ ही दिख रहा होगा कि मतलब एकदम प्रॉपर नाक कहाँ है, वहां कहाँ है, थ्री डी डायग्राम यू नो। <laughs> हंस रहे हो यार तुम लोग, यहाँ में आर्टिस्ट लोगों की रिस्पेक्ट नहीं है, कोई फायदा नहीं है भाई। ठीक है, अच्छा यहाँ तक याद सबको, यहाँ तक याद? अच्छा जी, don't feel bad, it's okay if you are not able to draw like me, it's okay. I mean, you need not to be perfect like me.
तो ये है लैरिंग्स। अच्छा, लैरिंग्स पर ग्लॉटिस पोर्शन है, वहां ईपीग्लॉटिस थी। अब क्या खुलेगी? अब आएगी अपनी विंड पाइप, जिसे हम कहते हैं ट्रैकिया। मैंने क्या बोला? विंड पाइप। एक पाइप सी अपने पास है, स्ट्रेट ट्यूब मेरे पास है, एक ट्रैक सा है, इसीलिए कहते हैं ट्रैकिया। फिर लंग्स होते हैं कुछ यहां, यहां। इसका मतलब ये ट्रैकिया शायद इस पोर्शन को थोरेक्स हम कहते हैं, थोरेक्स के बीच तक आता होगा, थोरेक्स रीजन के बीच तक आता होगा। मतलब ये ट्रैकिया जो है मिड थोरेसिक कैविटी तक आती है। और अगर मैं गिनना शुरू करूं कौन सा वर्टिब्रा, तो पीछे से अगर देखोगे आप गिनना शुरू करोगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा जहां पर होता है वहां पर ये ऐसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर जाती है। फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर दो पार्ट्स में डिवाइड कर जाती है, एक लेफ्ट और दूसरा राइट। और है क्या ये? ये है ब्रोंकाई। क्या है? ब्रोंकाई। ब्रोंकाई। अभी जो प्राइमरी होता है, पहला डिवीजन, पेड़ बनाते हो ना तुम लोग ऐसा, ये ऐसे बनाते हो कि नहीं बनाते हो? इसकी टहनियां, एक टहनी, फिर दो टहनी, फिर उसकी टहनी की टहनी बनाते हो ना ऐसे, तो ऐसे ही इस टहनी की ऐसे टहनियां बन जाएंगी। तो अब जो ये ब्रोंकाई दूसरी निकली, दिस इज सेकेंडरी ब्रोंकाई, फिर और निकाल दो। अब ये जो ब्रोंकाई निकली, दिस इज टर्शरी ब्रोंकाई। तो इस तरीके से primary bronchi, secondary bronchi, tertiary bronchi और फाइनली छोटे छोटे से ब्रोंकियोल्स का फॉर्मेशन हो जाता है। तो क्या क्या हो गया, फिर से रिवाइज करते हैं, सुनते जाना। External nostrils, nasal passage, nasal chamber, pharynx, pharynx से लैरिंग्स, लैरिंग्स क्या है? साउंड बॉक्स, कार्टिलेजिनस, ग्लॉटिस है, खाना ना घुस जाए तो ईपी ग्लॉटिस। फिर अपने पास यहां पर क्या है? ट्रैकिया। ट्रैकिया दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, right primary bronchi, left primary bronchi. Primary से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी और टर्शरी से एकदम थिन लास्ट में ब्रोंकियोल्स।
क्या होंगे? ब्रोंकियोल्स, ठीक है। और ब्रोंकियोल्स पे ऐसे स्ट्रक्चर बने होंगे जिन्हें हम कहते हैं एल्वियोलाई। क्या कहते हैं? एल्वियोलाई। इर्रेगुलर, आप, आपने देख लिया मैंने ऐसा स्ट्रक्चर बनाया, तुमको पता ही आर्टिस्ट हूं मैं, तो आर्टिस्ट हूं तो ऐसे छोटा छोटा स्ट्रक्चर प्रॉपर ही बनाऊंगी मैं, बिल्कुल एक एक छोटी छोटी चीज पे ध्यान देती हूँ। अरे लेफ्ट राइट गलत लिख दिया भाई, देख लेना तुम लोग, समझदार लोग हो तुम, तुम लेफ्ट राइट में उलझे हुए हो, यहाँ मेरी ब्रॉन्क आर्टिस्ट गिरी नहीं खत्म हो रही, देख तो लो ध्यान से। तो मेरे पास यहाँ पर क्या हो गया? इर्रेगुलर वॉल्ड, एकदम थिन थिन एल्वियोलाई। तो irregular walled very thin alveoli मेरे पास यहाँ पर हो गई। फिर से एक बार सारा रिवाइज करते हैं। सबसे पहले क्या था? सबसे पहले एक पेयर था, किसका? नॉस्ट्रिल्स का, लिप्स के ऊपर। नॉस्ट्रिल्स के बाद फिर एक पैसेज था, नेजल पैसेज, जो किसमें खुला था? नेजल चैम्बर में। नेजल चैम्बर के बाद दोनों उसके लिए कॉमन फेरिंग्स। फेरिंग्स के बाद हम किसमें चले गए? लैरिंग्स। लैरिंग्स के बाद क्या चले गए हम? ट्रैकिया, जो फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर यानी मिड थोरेसिक कैविटी पर डिवाइड करती है किसमें? राइट एंड लेफ्ट ब्रोंकाई के अंदर। और कौन सी bronchi? Primary bronchi. Primary bronchi से सेकेंडरी ब्रोंकाई, सेकेंडरी ब्रोंकाई से टर्शरी ब्रोंकाई और फाइनली ब्रोंकियोल्स। लास्ट एल्वियोलाई जो इर्रेगुलर स्ट्रक्चर होते हैं। मैंने जो ऑक्सीजन ली वो ऑक्सीजन यहां से ली, यहां से अंदर गई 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 गई, यहां तक जाती रही, जाती रही, जाती रही और कहीं नहीं गई। किसी यहाँ पे किसी से उसने बातचीत नहीं करी ऑक्सीजन ने, बस पास करती रही, करती रही, करती रही, करती रही। लेकिन जैसे ही वो एल्वियोलाई पर पहुंची, यहां पर था ब्लड, यहां पर क्या था? ब्लड। ये होता है वेस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर, मतलब एल्वियोलाई वो स्ट्रक्चर है जहां पर ब्लड वेसल पहुंची हुई है। अब ब्लड कहेगा ल्या मेरे को ही चाहिए थी ये एल्वियोलाई, मेरे को ही, सॉरी मेरे को ही चाहिए थी ये ऑक्सीजन। तो अब ये क्या करेगा, फाइनली यहां पर इस ऑक्सीजन को एक्सचेंज कर लेगा और इस ब्लड से CO2 को ले लेगा। जैसा कि आपको पता है, क्या पता है?
आपको सबको पता है बेटा जी कि हमारे पास जो अपन सांस लेते हैं वो पूरा का पूरा, पूरा का पूरा, पूरा का पूरा बॉडी में इधर उधर कुछ भी हमको पहुंचवाना हो, खाना पहुंचवाना हो, ऑक्सीजन पहुंचवानी हो, वो सारा का सारा काम ब्लड करा रहा होता है। ब्लड एक कनेक्टिव टिश्यू है जो हमारी बॉडी में हर चीज को कनेक्ट करता है। तो ये जो ऑक्सीजन है ये मैं सेल तक पहुंचाना चाहती हूं और सेल से कार्बन डाइऑक्साइड वापस लेकर आना चाहती हूं। यहां अब रोल प्ले करता है ब्लड। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि लंग्स एक वेस्कुलराइज्ड स्ट्रक्चर होता है। सेम चीज गिल्स में भी होती है, उन तक भी एट लास्ट ब्लड पहुंच रहा होता है जो इनसे ऑक्सीजन को लेता है। गॉट इट? समझ गए? तो ये चीज मेरे पास यहां पर हो गई। तो इस तरीके से अब आपको एक सिंपल सी बात तो समझ में आ गई कि मेरे पास ये जो पार्ट है यहां तक ब्रोंकियोल्स तक, ये सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन को कंडक्ट कर रहा है, इसीलिए इसे कंडक्टिंग पार्ट का नाम दिया जाता है। जबकि जो ये लास्ट एल्वियोलाई हैं यहां पर एक्सचेंज हो रहा होता है, एल्वियोलाई और उसकी जो भी डक्ट्स वगैरह हैं, यहां पर एक्चुअल ब्लड में और एल्वियोलाई में O two C O two का एक्सचेंज होता है, इसीलिए इसे हम रेस्पिरेटरी या फिर एक्सचेंज पार्ट का नाम दे देते हैं, क्योंकि this is the site where actual exchange is happening. यहां ब्रोंकियोल्स तक तो सिर्फ और सिर्फ कंडक्ट चीजें हो रही थी, दैट्स ऑल। अब तुम कहोगे एक बात बताओ, ये कंडक्ट क्यों कर रहे हो इतना, इतने, मतलब ठीक है एक जगह कंडक्ट कर लेते, दो कर लेते, दस दस पार्ट, दस, इतना दस तक। सुनना, नंबर वन, एक तो ये कंडक्ट कर रहा है एल्वियोलाई तक चीजों को लेकर जा रहा है, क्योंकि मेरे को एल्वियोलाई में ही एक्सचेंज होता है और वहां तक कुछ ना कुछ एक ट्रांसपोर्ट सिस्टम तो बनवाना पड़ेगा, तो वो ट्रांसपोर्ट सिस्टम ये कंडक्टिंग पार्ट ही बनाता है। उसके अलावा ये फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव करता है।
तुम खुद सोचो, तुम सांस ले रहे हो, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट? बाहर जितने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होंगे, जितनी वो चीज़ें होंगी, वो क्या नहीं जा रहे होंगे? राइट right? वो भी जा रहे होंगे। साथ में साथ में कई बार बाहर एकदम ठंडी ठंडी हवा होती है, लेकिन वो ठंडी ठंडी हवा अंदर बॉडी में तो नहीं लेके जा सकती ना। बॉडी में तो यार टेम्परेचर सैंतीस डिग्री सेल्सियस है, तो मेरे को इस हवा को बॉडी टेम्परेचर के बराबर लाना पड़ेगा। तो जब ये ट्रांसपोर्ट होता है, होते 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 वो जो एयर है वो बॉडी टेम्परेचर के इक्वल आती रहती है, तो वो हमारे पास brings air to body temperature. तो फॉरेन पार्टिकल्स को एक तो ट्रांसपोर्ट कर रहा है कंडक्टिंग पार्ट, फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव कर रहा है, इसीलिए तो हमारे नाक में बाल होते हैं, वो फॉरेन पार्टिकल्स को यहीं पे ट्रैप कर लेते हैं। This is just a conducting part, nothing but a conducting part. और last but not the least, ये ह्यूमिडिफाई भी करता है। मतलब अगर अपने पास हवा बहुत सूखी हो, एकदम सूखी सूखी, मतलब उसमें हल्का सा भी मॉइस्चर नहीं है, तो थोड़ा बहुत मॉइस्चर भी ऐड करता है। तो हमारे पास फिर से एक बार रिवाइज करते हैं, मैं लास्ट टाइम बता रही हूँ, लास्ट टाइम याद करा रही हूँ, फिर से सुनते जाना ध्यान से। मेरे पास यहाँ पर क्या हुआ, सबसे पहले मेरे पास यहाँ पर थे एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल्स, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से नेजल पैसेज, नेजल चैम्बर में खुला, नेजल चैम्बर से फेरिंग्स में खुला, फेरिंग्स फूड के लिए, एयर के लिए, दोनों के लिए कॉमन है। उसके बाद अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, जैसे ही मेरे पास अपने पास अंदर आए, अब ईसोफेगस और अपने पास यहाँ पर लैरिंग्स है। लैरिंग्स की हम बात करेंगे क्योंकि हम ब्रीदिंग चैप्टर पढ़ रहे हैं। लैरिंग्स में खाना ना घुस जाए तो ग्लॉटिस पे एपिग्लॉटिस की कवरिंग होती है। ये सारी चीजें कार्टिलेजिनस हैं। लैरिंग्स साउंड भी प्रोड्यूस कर रहा है, साउंड बॉक्स भी कहा जाता है। फिर लैरिंग्स से नीचे एक स्ट्रेट ट्यूब ट्रैकिया आ रही है, जो मिड थोरेसिक कैविटी पे फिफ्थ वर्टिब्रा, थोरेसिक वर्टिब्रा के लेवल पर डिवाइड कर रही है लेफ्ट और राइट प्राइमरी ब्रोंकाई में। ये क्या है? ट्रैकिया, जो फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर लेफ्ट और राइट प्राइमरी ब्रोंकाई में डिवाइड कर रही है। उसके बाद प्राइमरी ब्रोंकाई से सेकेंडरी ब्रोंकाई, सेकेंडरी ब्रोंकाई से टर्शरी ब्रोंकाई, फिर टर्शरी ब्रोंकाई से ब्रोंकियोल्स, पतले पतले ऐसे ब्रोंकियोल्स मेरे पास यहाँ पर हो गए, ठीक है। और ऐसे ब्रोंकियोल्स से फाइनली इरेगुलर से स्ट्रक्चर एल्वियोलाई लास्ट प्रेजेंट होती है।
तो दिस इज एल्वियोलाई। ब्रोंकियोल्स तक सारा का सारा पोर्शन कंडक्टिंग पोर्शन था। क्या कर रहा था? ट्रांसपोर्ट कर रहा था, फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव कर रहा था, बॉडी टेम्परेचर पर उसको लेकर आ रहा था, ह्यूमिडिफाई कर रहा था। लास्ट है एल्वियोलाई, जहां पर ब्लड वेसल आई हुई होती हैं, यहाँ पर ऐसे ब्लड वेसल पहुंची होती हैं, यहीं पर O2 CO2 के बीच में एक्सचेंज होता है, डिफ्यूजन होती है, इसीलिए एल्वियोलाई और उसकी जो डक्ट्स होती हैं उन्हें रेस्पिरेटरी या एक्सचेंज पार्ट कहा जाता है, क्योंकि यहीं पर एक्चुअल डिफ्यूजन हो रही है। और अगर मैं एक डायग्राम बनाऊं तो क्या लंग्स ऐसे होते हैं? और आपको दिख गया होगा कि मैंने ब्रोंकाई, प्राइमरी ब्रोंकाई से लेकर एल्वियोलाई तक सारे के सारे स्ट्रक्चर को लंग्स में डाल दिया है, तो इसे हम कहते हैं लंग्स। तो हमारे बॉडी में दो लंग्स होते हैं जिनके अंदर bronchi, bronchioles and alveoli present होती हैं। ठीक है, ये चीज मेरे पास यहाँ पर हो गई। इसके बाद अब हम तो घर को भी लॉक करके जाते हैं, तो वहां पे भी अपन तो चेक करके जाते हैं भाई, डबल श्योरिटी करके जाते हैं। तो हम जितना भी चैप्टर यहाँ पर पढ़ रहे होंगे, हर जगह पर पढ़ रहे होंगे कि हमने एक डबल कवरिंग कर रखी है। हार्ट में भी हमारी डबल मेम्ब्रेन होती है, लंग्स भी प्लूरा, और ये डबल मेम्ब्रेन होती है। और दोनों के बीच में फ्रिक्शन ना हो जाए तो दो मेम्ब्रेन के बीच में फ्लूइड भर दो, वरना तो घिस जाएंगी, फ्रिक्शन हो जाएगा। तो हल्का सा पानी भर दोगे बीच में, फ्लूइड भर दोगे तो फ्रिक्शन नहीं होगा। तो डबल लेयर्ड प्लूरा होती है। और उसकी क्या हो गया, आ गया ना अब तो, ठीक है। तो मैंने क्या बोला, जैसे अपन घर में लॉक भी चेक करते हैं, तो लॉक भी चेक करें तब भी अपन डबल अश्योर होके जाते हैं, देख के जाते हैं कि भाई लगा कि नहीं लगा लॉक, कहीं रह तो नहीं गया। तो ऐसे इतने बड़े बड़े ऑर्गन्स हमारी बॉडी में, इनमें तो कम से कम डबल लेयर तो अपने को बनानी पड़ेगी। हार्ट में पढ़ूंगी मैं, हार्ट में भी डबल लेयर पढ़ूंगी, मैं लंग्स पढ़ रही हूँ उसके अंदर भी मैं डबल मेम्ब्रेन पढ़ रही हूँ। तो लंग्स में डबल लेयर्ड प्लूरा प्रेजेंट होती है और दो चीजों के बीच में फ्रिक्शन ना हो जाए इसीलिए उसके बीच में पानी डाल दो, फ्लूइड डाल दो, तो प्लूरल फ्लूइड अपने पास इनके अंदर प्रेजेंट होता है। तो ये अपने पास इसकी कवरिंग हो गई, ठीक है जी। तो यहाँ पर मैंने आपको ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम पूरा का पूरा पढ़ा दिया है, इसमें कैसे चीज़ें होती हैं, कैसे नहीं होती हैं। इसके अलावा तो ये सारे के सारे लंग्स किस में प्रेजेंट हैं? हमारे लंग्स थोरेसिक चैम्बर में प्रेजेंट हैं। किसमें? ये एक थोरेसिक चैम्बर मेरे पास है, ये मेरे लंग्स हैं। ये लंग्स के अंदर कितनी कवरिंग है? दो covering, pleura, outer membrane, inner membrane. इनके बीच में क्या भरा हुआ है? प्लूरल फ्लूइड भरा हुआ है। तो आउटर मेम्ब्रेन बाहर, बाहर क्या है? थोरेक्स। तो आउटर मेम्ब्रेन थोरेसिक कैविटी के कांटेक्ट में है। अंदर क्या है? ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स, एल्वियोलाई, मतलब लंग। तो इनर मेम्ब्रेन लंग के सरफेस के कांटेक्ट में है। मुझे नहीं लगता कि मेरे को आपको ये याद कराने की जरूरत पड़ेगी, मेरे को नहीं लगता ये याद कराने की जरूरत पड़ेगी। सीधी सी बात है, दो लेयर हैं, बाहर थोरेक्स है तो बाहर वाली मेम्ब्रेन थोरेसिक कैविटी के कांटेक्ट में होगी, और अंदर लंग है तो अंदर वाली मेम्ब्रेन लंग के कांटेक्ट, खत्म। तो इस तरीके से हमारी ये होती हैं थोरेसिक चैम्बर में प्रेजेंट होती हैं। अब तुम कहोगे थोरेसिक चैम्बर किससे बना होता है? देखना ध्यान से। थोरेसिक चैम्बर एक, this is the chamber, this, this, this portion is called as thoracic portion, thoracic chamber, and this portion is anatomically airtight chamber, क्योंकि यार इसमें लंग्स हैं, हवा इधर उधर हमको और कहीं जाने नहीं देनी इस चैम्बर में, क्योंकि यहाँ पर बहुत मेरे को प्रेशर मेंटेन करना पड़ रहा है, कौन सी हवा कौन सी ऑक्सीजन कहाँ जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जाएगी, वो सब चीज़ों का मेरे को ध्यान रखना है। मैं गड्ढे नहीं कर सकती यहाँ पे बीच में। तो this should be an air tight chamber, ये एक एयर टाइट चैम्बर होना चाहिए। किस किस से बना है ध्यान से देखना। क्या आपको यहाँ सामने ये एक स्टर्नम नजर आ रही है? तो वेंट्रल, इस, इस पोर्शन को कहते हैं वेंट्रल, पीछे वाले पोर्शन को कहते हैं डोर्सल, साइड वाली चीजों को कहा जाता है लेटरल, नीचे वाले को कहा जाता है लोअर साइड। तो ये वेंट्रली स्टर्नम से बनी है, डोर्सली वर्टिब्रल कॉलम से बना है। किसके बारे में बात कर रही हूं? एनाटॉमिकल चैम्बर के बारे में बात कर रही हूं।
वेंट्रली स्टर्नम से, डॉर्सली वर्टिब्रल कॉलम से, साइड में रिब्स, साइड में रिब्स, भाई साहब रुक जाओ, और नीचे होता है डायाफ्राम। मेरे को तो नहीं दिख रहा लैग, यार लैग कर रहा है क्या? मेरे को तो लैग नहीं दिख रहा या इतने, इसीलिए ना फ्री क्लास लेने का मन ही नहीं करता। देखना एक, एक दो दिन में अपन जब नॉर्मल क्लास अपनी लेना शुरू कर देंगे ना, अपनी प्राइवेट क्लास, उसके बाद देखना इतना प्यारा कमेंट सेक्शन, इतने सीरियस पढ़ने वाले बच्चे, कोई स्पैमिंग नहीं, कुछ नहीं। मैं तो बस एक दो दिन ठीक है, कुछ डिजर्विंग बच्चे हैं जो एक्चुअली कोर्स नहीं ले पा रहे, एनरोल नहीं कर पा रहे हैं, उनके लिए I am just doing this, uh, free class. उसके बाद I just switch like this, because right now mental peace is very important for me. Even I am studying like almost 7-8 hours, I'm working like anything whole day, so mental peace is very important for me and I cannot tolerate such kids, trust me. ठीक है, सुनते जाना। तो मैं किसके बारे में बात कर रही थी? थोरेसिक चैम्बर के बारे में, जो एनाटॉमिकली एयरटाइट चैम्बर है। आगे किससे बना हुआ है मेरे पास? वेंट्रली स्टर्नम से, डॉर्सली वर्टिब्रल कॉलम से, साइड में रिब्स से, और नीचे एक डायाफ्राम से, ज-, जो है डोम शेप का डायाफ्राम। ऐसे डोम देखा होगा आपने, डोम्स, डोम्स शेप का डायाफ्राम से बना होता है। अब मैं, मैंने क्यों मेंशन किया कि this is an anatomically air tight chamber? इसीलिए मेंशन किया क्योंकि अगर थोरेसिक कैविटी के अंदर ये जो थोरेसिक चैम्बर है इसकी वॉल्यूम में कुछ भी चेंज हुआ, वो change as it is lungs में नजर आएगा। लंग्स के लिए हम वर्ड यूज करते हैं पल्मोनरी। जो थोरेसिक कैविटी में वॉल्यूम चेंज होगी वही वॉल्यूम पल्मोनरी कैविटी में चेंज होगी, यानी लंग्स में चेंज होगी। आज तक सुना है लंग्स धड़कते हैं? कभी सुना है? मैंने आज तक कभी सुना है कि लंग्स ऐसे धड़क धड़क कर रहे हैं, कभी अपनी वॉल्यूम कम कर रहे हैं, कभी अपनी वॉल्यूम ज्यादा कर रहे हैं? नहीं।
लेकिन वॉल्यूम ऊपर नीचे तो करनी पड़ेगी, क्योंकि एक बार हमको डिफ्यूजन करवानी है, कभी ऑक्सीजन उधर भेजनी है, कभी कार्बन डाइऑक्साइड लेनी है, तो कुछ वॉल्यूम में चेंजेस तो होने चाहिए। तो अब वो वॉल्यूम में चेंज कराए कौन? वो कराएगा थोरेसिक चैम्बर। तो थोरेसिक चैम्बर के द्वारा वॉल्यूम के अंदर चेंजेस किए जाते हैं। तो कुछ भी चेंज जो हम थोरेसिक कैविटी में करेंगे, जो भी चेंज हम थोरेसिक कैविटी में करेंगे, वही change as it is lungs में नजर आएगा। जैसे मैंने क्या किया, सांस लिया, सांस लेंगे सभी लोग मेरे साथ, सांस लो फटाफट। सबसे पहले इंस्पायरेशन करो, फटाफट मेरे साथ सभी लोग सांस लेंगे। इंस्पायरेशन मतलब तुमने सांस अंदर ले ली, ठीक है, सांस अंदर ले ली। अब क्या हुआ, क्या हुआ बता दो भाई, तुमको नहीं दिख रहा? तो मेरे थोरेसिक चैम्बर में चेंज आया, ये स्टर्नम ऊपर उठ गई, रिब्स ऊपर उठ गए, और शायद कुछ एक नीचे ऐसा स्ट्रक्चर है जो यहाँ नीचे है, फील करके देखना बॉडी में, डायफ्राम तुमको फील हो जाएगा, शायद पेट के ऊपर से वहां पर भी कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है। इसका मतलब थोरेसिक चैम्बर में चेंज होता है, वही चेंज लंग्स में हो रहा होगा। अब वो क्या-क्या चेंज होता है उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे ही मैंने इंस्पायरेशन किया, आपको एक चीज नजर आई होगी, मेरी ऐसे वॉल्यूम बढ़ गई, वॉल्यूम बढ़ गई। और आपने physics में पढ़ा होगा pressure is inversely proportional to volume. Volume बढ़ गई, pressure is inversely proportional to volume. अगर मेरी वॉल्यूम बढ़ गई, इसका मतलब प्रेशर कम हो गया। एम आई क्लियर? अगर मेरी वॉल्यूम बढ़ गई, प्रेशर कम हो गया, मतलब मेरी थोरेसिक चैम्बर में यानी मेरे लंग्स में प्रेशर कम हो गया। तो सीधी सी बात है, तो हवा अंदर चली जाएगी। बाहर एटमॉस्फेयर में ज्यादा प्रेशर है, अंदर लंग्स में कम प्रेशर है। हवा बोली चलती हूँ, दुआओं में याद रखना, अंदर हवा आ जाएगी। इसी को हम इंस्पायरेशन कहते हैं, इसी को हम इंस्पायरेशन कहते हैं। जबकि एक्सपायरेशन करके देखो, एक्सपायरेशन करो, वॉल्यूम डिक्रीज्ड यानी प्रेशर इंक्रीज्ड, अंदर का प्रेशर बढ़ गया तो हवा कहेगी बाहर एटमॉस्फेयर में प्रेशर कम है, बाहर जा रही हूँ, एक्सपायरेशन हो जाएगा। तो कैसे इंस्पायरेशन होता है, कैसे एक्सपायरेशन होता है, वो मैंने आपको बता दिया। एक्सपायरेशन कैसे होगा, इंस्पायरेशन कैसे होगा, ठीक है। अब इंस्पायरेशन में क्या-क्या चेंजेस होंगे और एक्सपायरेशन में क्या-क्या चेंजेस होंगे वो ध्यान से सुनते जाना। अब इंस्पायरेशन में क्या-क्या चेंजेस हैं, एक्सपायरेशन में क्या-क्या चेंजेस हैं, धु-, सुनना ध्यान से। जब मैंने इंस्पायरेशन करी, ध्यान से देखते जाना, मेरे पास number one, number one sternum, sternum ventral side है, तो ये वाला जो एक्सिस होता है स्टर्नम वेंट्रल साइड है, इस एक्सिस को कहते हैं dorso ventral axis, dorsal ventral वाला एक्सिस। तो नंबर वन स्टर्नम ऊपर आ गई, डोर्सो वेंट्रल एक्सिस में वॉल्यूम बढ़ गई, ठीक है। उसके अलावा नंबर टू, मैंने कहा डायफ्राम में भी कुछ चेंजेस आ रहे हैं। तुम सांस लेके देखो, शायद तुम्हारा डायफ्राम एकदम ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, और ऊपर एंटीरियर नीचे पोस्टीरियर, तो डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से कौन सी वॉल्यूम में चेंजेस आ रहे हैं? एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में चेंजेस आ रहे हैं। तो जो एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस वाली वॉल्यूम है उसमें डायाफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन की वजह से चेंजेस आएँगे। और डायाफ्राम ऐसे होता है, ऐसे होता है डायाफ्राम, डोम शेप। तो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो कैसे होगा? देख लो, मेरा हाथ भी ऐसे ही मूव कर रहा है और मेरा बॉडी भी ऐसे ही मूव कर रहा है। इन रीजन की वजह से तो स्टर्नम डोर्सोवेंट्रल एक्सिस में चेंजेस ला देती है, डायफ्राम का कॉन्ट्रैक्शन एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में चेंजेस ला देता है। लास्ट इंटरकॉस्टल मसल्स, कौन सी? एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स, वो रिब्स को उठाती हैं, तो रिब्स को भी तो उठेगा ना, तो उनका कॉन्ट्रैक्ट है। तो ये तीन चीजों की वजह से वॉल्यूम अब लैग हो गया था, लैग हो गया था। मैं देखती हूँ कल तक मैं इसको फिक्स करती हूँ, देखते हैं कल तक। I am repeating it. तो क्या क्या हो गया? तीन चेंजेस। क्या क्या? एक तो मेरे पास यहाँ पर स्टर्नम, तो स्टर्नम ने डोर्सोवेंट्रल एक्सिस में चेंज लाया। दूसरा यहाँ पर नीचे डायफ्राम, डायफ्राम ने एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में चेंज लाया, और साथ में रिब्स भी तो उठ रहे हैं। रिब्स को कौन उठाती हैं? रिब्स को उठाती हैं एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल, तो वो कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, रिब्स को उठाती हैं। तो इन तीन रीजंस की वजह से, एक तो डोर्सोवेंट्रल एक्सिस में स्टर्नम ऊपर आने की वजह से, एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से, और एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स की वजह से रिब्स में चेंज आने की वजह से वॉल्यूम बढ़ रही है, प्रेशर घट रहा है और हवा लंग्स के अंदर आ रही है। ठीक है, इस तरीके से पूरी की पूरी इंस्पायरेशन होती है तीन रीजंस की वजह से। अब लैग नहीं हो रहा यार, मेरे को पता चलता है, मेरे को यहाँ दिख रहा है सामने। जब मेरा लैग हुआ मैंने रिपीट कर दिया, अब मत बोलो लैग लैग। इसके बाद एक्सपायरेशन। अब एक्सपायरेशन में उल्टा होगा, देखना, निकालो सांस बाहर। स्टर्नम नॉर्मल पोजीशन पर चली गई, डायफ्राम नॉर्मल रिटर्न हो गया, इंटरकॉस्टल मसल्स रिलैक्स हो गई, हर चीज रिलैक्स हो गई, वॉल्यूम कम हो गई, वॉल्यूम कम हुई तो प्रेशर बढ़ गया, प्रेशर बढ़ गया तो हवा बाहर जाएगी, एक्सपायरेशन हो जाएगी। तो इस तरीके से इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन होता है। ठीक है, डन, ये हो गया मेरे पास। तो इंस्पायरेशन, एक्सपायरेशन। अब तुम कहोगे मेरे को तो और धक्के से सांस लेना है, और धक्के से लेना है मेरे को तो, मेरे को तो धक्के से इंस्पायरेशन करना है और मेरे को तो धक्के से एक्सपायरेशन करना है। उसमें तो मेरा पेट भी ऊपर नीचे हो रहा है, मेरा ही ज्यादा पेट निकल गया है पढ़ते पढ़ते, या सबका ही ऐसा होता है? नहीं होता है। हमारे एब्डोमेन में कुछ एडिशनल मसल्स होती हैं एब्डोमेन में, जो धक्के से इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन की स्ट्रेंथ को बढ़ा देती हैं। Additional muscles in the abdomen.
तो इस तरीके से इंस्पायरेशन होती है, एक्सपायरेशन होती है। मैं अब पूरा का पूरा ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम रिवाइज कराने जा रही हूं, सुनते जाना, सुनते जाना ध्यान से, फटाफट सारी चीजें जितना मैंने बताया। एक्सटर्नल नॉस्ट्रल सबसे पहले अपर लिप्स के ऊपर है, नेजल पैसेज में गया, जो नेजल चैम्बर में गया, अपने पास फूड और एयर का एक कॉमन पाथ में फेरिंग्स है, इधर से इसोफेगस पीछे से चली जाएगी, आगे से लैरिंग्स है जो कार्टिलेजिनस बॉक्स है, यहीं से आवाज निकल रही है, साउंड बॉक्स भी इसे कहते हैं। उसके अलावा यहाँ एक ग्लॉटिस होता है जिसपे एक कार्टिलेजिनस फ्लैप जो इलास्टिक है, एपिग्लॉटिस प्रेजेंट होता है ताकि फूड अपने पास एंटर ना कर जाए। ठीक है, ये हो गया हमारा एपिग्लॉटिस लैरिंग्स में। उसके बाद इससे एक स्ट्रेट ट्यूब हमारे पास ट्रैकिया निकल रही होती है। ट्रैकिया से लेफ्ट और राइट प्राइमरी ब्रोंकाई निकलेंगे, प्राइमरी ब्रोंकाई से सेकेंडरी ब्रोंकाई, सेकेंडरी ब्रोंकाई से टर्शरी। ट्रैकिया स्ट्रेट ट्यूब है जो मिड थोरेसिक कैविटी तक जाती है, फिफ्थ थोरेसिक वर्टिब्रा पर लेफ्ट और राइट प्राइमरी ब्रोंकाई में डिवाइड हो जाती है। Left right secondary, sorry primary bronchi से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्शरी, टर्शरी से thin primary bronchioles. Finally alveoli जो कि वेस्कुलराइज्ड बैग लाइक स्ट्रक्चर है, इरेगुलर वॉल इनकी है। ठीक है, मैंने यहां पर आपको कहा था जहां ब्रोंकाई है वहीं से लंग्स बनाने स्टार्ट कर दो, इसका मतलब ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल्स और एल्वियोलाई ये सब लंग्स का पार्ट है। डबल कवरिंग तो हमको करनी पड़ेगी, तो डबल लेयर की अपने पास क्या होती है, प्लूरा होती है। उनके बीच में फ्रिक्शन ना हो तो उनके बीच में प्लूरल फ्लूइड होना जरूरी है। तो एक आउटर मेम्ब्रेन है प्लूरा की, एक इनर मेम्ब्रेन है। आउटर मेम्ब्रेन बाहर थोरेक्स से कांटेक्ट में होगी, अंदर लंग्स हैं तो इनर मेम्ब्रेन अंदर लंग्स के कांटेक्ट में होगी। ठीक है जी, डन एंड डस्टेड। यहां तक ब्रोंकियोल्स तक सारा का सारा पार्ट सिर्फ ट्रांसपोर्टेशन करवा रहा था, कंडक्टिंग पार्ट था, फॉरेन पार्टिकल्स को रिमूव कर रहा है, बॉडी टेम्परेचर तक लेकर आ रहा है, ह्यूमिडिफाई कर रहा है। फाइनली एल्वियोलाई और उसकी डक्ट्स रेस्पिरेटरी एक्सचेंज पार्ट बना रही हैं, जहां पर ब्लड और एयर के बीच में ऑक्सीजन और CO2 के एक्चुअल एक्सचेंज अपने पास हो रहा है, इसीलिए उसको एक्सचेंज पार्ट कहते हैं। थोरेसिक चैम्बर ही मेरे पास यही है जो लंग्स को कैरी कर रहा होता है। ये एक एनाटॉमिकली एयरटाइट चैम्बर है, इसमें जो भी चेंजेस अपने पास यहाँ पर होंगे वो एज इट इज लंग्स में, पल्मोनरी वॉल्यूम में, पल्मोनरी कैविटी में नजर आएंगे। किस किस से बना है? Dorsally vertebral column, ventrally sternum, laterally ribs और यहाँ पर डोम शेप का डायाफ्राम। ठीक है जी, उसके बाद अपने पास दो चीजें पढ़नी है, सांस हम लेते कैसे हैं, एक्सपायर कैसे करते हैं। इंस्पायरेशन का मतलब इन, अंदर चीजों को ड्रॉ करना, ठीक है, एक्सपायरेशन का मतलब बाहर छोड़ना।
तो एक प्रेशर ग्रेडियंट तो होना चाहिए, कोई भी चीज इधर से उधर मूव तभी करेगी जब एक जगह ज्यादा हो दूसरी जगह कम हो, ठीक है। तो क्या होता है अपने पास इंस्पायरेशन करते टाइम, ध्यान से देखना, हमारे पास स्टर्नम ऊपर उठती है, डोर्सो वेंट्रल एक्सिस के अंदर वॉल्यूम को बढ़ा देती है। दूसरा, अपने पास डोम शेप का डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट ऐसे होगा नीचे की तरफ। ये डायग्राम बहुत लोगों को कंफ्यूजन होती है, अपना खुद की बॉडी में करके देख लेना, तुमको खुद ही समझ में आ जाएगा, खुद ही समझ में आ जाएगा। डायफ्राम नीचे की तरफ जा रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, उसकी वजह से भी एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस में वॉल्यूम बढ़ जा रही है और रिब्स को एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स उठा दे रही हैं, इन सब की वजह से वॉल्यूम बढ़ गई, प्रेशर घट गया, हवा जो है वो लंग्स के अंदर आ गई। एक्सपायरेशन में इसका जस्ट उल्टा, सारी चीज रिलैक्स हो गई, डायफ्राम, इंटरकॉस्टल मसल्स, अपने पास डायफ्राम नॉर्मल पोजीशन पर आ गया, स्टर्नम नॉर्मल पोजीशन पर आ गई, वॉल्यूम घट गई, प्रेशर, थोरेसिक वॉल्यूम घट गई, पल्मोनरी वॉल्यूम घट गई, प्रेशर बढ़ गया, हवा जो है वो बाहर चली गई, डायफ्राम ऐसे, ये अपने पास इसी से हमको अच्छे से पता चल रहा है। इसके अलावा अगर हमको धक्के से इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन करनी हो तो एडिशनल मसल्स भी प्रेजेंट होती हैं एब्डोमेन के अंदर। एक इंसान एक मिनट में 12 से 16 बार सांस लेता है, आप अपना गिन के देख लेना एवरेज, ठीक है। और हम कितनी हवा, कितनी वॉल्यूम बॉडी के अंदर लेकर जा रहे हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसी के बेसिस पे अब बहुत सारी वॉल्यूम्स के बारे में हम पढ़ रहे होंगे और उसको कैलकुलेट करने का तरीका होता है स्पायरोमीटर। किसी के ढंग से अपने पास लंग्स काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो पल्मोनरी फंक्शंस को असेस करने के लिए हमारे पास यहाँ पर पूरी ढंग से चीज़ें हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, स्पायरोमीटर यूज़ किया जाता है। जो बॉडी के अंदर वॉल्यूम कितनी अपने पास इन्वॉल्व हो रही है, कितनी वॉल्यूम अंदर जा रही है, नहीं जा रही है, तो एक इंस्ट्रूमेंट होता है स्पायरोमीटर। डायफ्राम की नॉर्मल पोजीशन ये है, दिस इज डोम शेप, तभी तो मैंने कहा ना डोम शेप का डायफ्राम है, this is the relaxed position. जब वो कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ऐसे हो जाएगा, ऐसे। अभी तुम खुद करके देखो, तुमको ऐसे फील हो रहा होगा, ऐसे जाता हुआ। तो स्पायरोमीटर मेरे पास हो गया जो पल्मोनरी फंक्शन को एक्सेस करने में, असेस करने में हेल्प करता है। इसके बाद मैं स्टार्ट करने जा रही हूँ पल्मोनरी वॉल्यूम्स एंड कैपेसिटीज। दो मिनट का हम ब्रेक लेंगे, कोई लैग नहीं है किसी भी तरीके का, बिल्कुल भी नहीं है। जब बीच में है चुन्नू मुन्नू, दैट इज नॉट सिग्निफिकेंट।
एक दो दिन में will start. I drink water. चलो अब स्टार्ट करते हैं अपना इस चैप्टर का दूसरा portion and the most important portion. Question यहीं से बनते हैं, respiratory volumes and capacities. Billu is asking क्या कर रही है, सोने नहीं दे रही है। Say hi Billu, say hi. चलो यार, चलो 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 चलो, अब स्टार्ट करते हैं दूसरा portion, that is pulmonary volumes and capacities. I will make sure कि मैं आपको यहीं पर याद करवा दे रही हूं, ध्यान से सुनते जाना। सबसे पहले हम बात करते हैं पल्मोनरी वॉल्यूम्स, मतलब लंग की वॉल्यूम्स के बारे में, सुनते जाना। मेरे पास पहले नंबर पर आती है tidal volume. Okay, now you are sitting, आप नॉर्मल सांस ले रहे हो, तो मतलब कुछ सांस अंदर लेके जा रहे हो, कुछ सांस बाहर छोड़ रहे हो। तो जो आप नॉर्मल जब सांस लेते हो, जितनी आप हवा अंदर लेकर जाते हो, जितनी हवा आप बाहर छोड़ते हो, उसे कहते हैं टाइडल वॉल्यूम। ये है 500 एम एल, आधा लीटर। ये होती है अप्रॉक्सीमेटली 500 एम एल एक बार में।
और अगर एक मिनट में कैलकुलेट करोगे, अब तुम समझदार हो ही, बारह से मल्टीप्लाई, छः से मल्टीप्लाई कर लेना, जैसे जैसे तुम्हारा मैथ वैसा ही मेरा मैथ। नहीं, कितने से मल्टीप्लाई कर लेना रे, सिक्सटी से ना, हाँ नहीं बारह से, सही तो बोला था मैंने। एक बार हम बारह से सोलह बार सांस लेते हैं ना। ओए राम, Rakshita Singh, बाबा रे, बारह से सोलह बार। सुनना, एक बार सांस लेते हुए फाइव हंड्रेड एम एल, तो एक मिनट में बारह से सोलह बार सांस लेंगे तो बारह से सोलह से मल्टीप्लाई कर लेना, आंसर आएगा छः हज़ार से आठ हज़ार एम एल। ठीक, इसे कहते हैं टाइडल वॉल्यूम। नॉर्मल जो अपन सांस अंदर ले रहे हैं बाहर छोड़ रहे हैं नॉर्मल रेस्पिरेशन के समय। ठीक, इसके बाद आता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। नाम बोल रहा है इंस्पायरेटरी, बोले तो इंस्पायरेशन, सांस अंदर लेना है। रिजर्व मतलब जो मैंने रिजर्व में लगा रखी है, बाइक में आपने देखा होगा रिजर्व में रखते हैं हम चीजों को, देखा होगा ना, रिजर्व में होता है, एक लीटर तेल आखिरी बचा होता है, ऐसे कहते हैं भाई सारा तेल खत्म हो गया, रिजर्व वाला यूज करना पड़ेगा, रिजर्व में लग गई बाइक। तो मतलब जो सांस लिया जा सकता है पर हम लेते नहीं है। जब हम नॉर्मल सांस ले रहे हैं तब देखो ऐसे नॉर्मल सांस ले रहे हैं, लेकिन धक्के से सांस लो। नॉर्मल जब सांस ले रहे हो तब तो थोड़ा सा ले रहे हो, लेकिन जब धक्के से ले रहे हो चार पांच गुना एक्स्ट्रा ले पा रहे हो तुम लोग। तो तो जब नॉर्मल सांस ले रहे थे उसे तो हमने कहा था टाइडल वॉल्यूम, लेकिन जो सांस हमने अभी भी रिजर्व में रख रखा है जिसे हम और ले सकते थे, that is termed as inspiratory reserve volume. This is the additional volume जो हम अगर फोर्सिबल इंस्पायरेशन करें, धक्के से इंस्पायरेशन करें तो सांस ले सकते हैं, जो हो गया 2500 ml से लेकर 3000 ml एक बार में। इसे कहते हैं इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। इसी का उल्टा एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, मतलब वो सांस जो हम धक्के से छोड़ सकते हैं अगर हम फोर्सिबल एक्सपायरेशन करें तो, उसे कहते हैं एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम। निकाल के देखो, आज मैं आपको एक वो करके दिखाऊंगी जिससे तुम कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे।
मैं सांस लूँगी धक्के से, ठीक है, मैं धक्के से सांस लूँगी, सेकंड गिनना, आई गेस दो ढाई सेकंड के आसपास, है ना। सांस छोड़ूँगी धक्के से। देखा तुमने, जब मैंने धक्के से सांस लिया मैं दो ढाई सेकंड लिया, और जब मैंने छोड़ा हार्डली एक सेकंड छोड़ा। इसका मतलब जो एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम है वो कम है, हजार से ग्यारह सौ एम एल। धक्के से जो मैं सांस छोड़ पा रही हूं वो कम है। तो क्या इसका मतलब कोई ऐसा सांस है, कोई ऐसी वॉल्यूम है जो हमेशा अंदर ही रह जाती है, अंदर ही बची रह जाती है, बाहर आती ही नहीं? मैं धक्के से निकाल लूं, कुछ कर लूं, बाहर आती ही नहीं। हाँ, एक ऐसी वॉल्यूम है जो उधर ही रेजिड्यू रह जाती है, रेजिडुअल मतलब बची रह गई, बची रह जाती है, जो होती है एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम से भी ज्यादा, ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल। खत्म। These are the four residual volumes. फटाफट से एक बार याद करने की कोशिश करते हैं मैंने आपको क्या बोला। नंबर वन, नंबर वन मेरे पास था टाइडल वॉल्यूम, जो मैंने नॉर्मल सांस लेने के ऊपर अपने पास करी, विच वाज 500 एम एल एक बार में। एक मिनट में हम बारह से सोलह बार सांस लेते हैं, तो it can be six thousand to eight thousand M L. Multiply कर लेना, पाँच सौ को बारह से मल्टीप्लाई कर लेना, पाँच सौ को सोलह से मल्टीप्लाई कर लेना, इतने के बीच में हो सकती है in one minute. This is the normal volume. दूसरा है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, जो धक्के से मैं सांस ले सकती हूं उसे कहा जाता है inspiratory reserve volume. Expiratory reserve volume, जो धक्के से मैं सांस छोड़ सकती हूं उसे कहा जाता है expiratory reserve volume. This is twenty five hundred M L to three thousand M L, this is thousand M L to eleven hundred M L, and residual जो बची रह गई ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल। ये चार वॉल्यूम्स मेरे पास यहां पर होती हैं जो NCERT में कुछ इस तरीके से अपने पास दी गई हैं। आई होप सभी स्टूडेंट्स को याद हो गया होगा। डन एंड डस्टेड, एकदम क्लियर, ठीक है। इसके बाद हमारे पास एक टॉपिक आता है पल्मोनरी कैपेसिटी। कैपेसिटी इन्हीं को जोड़ तोड़ कर बनती है। Number one, inspiratory capacity. Inspiratory capacity मतलब इंस्पायरेशन मतलब सांस लेना, और कैपेसिटी का मतलब मेरे अंदर कितनी कैपेसिटी है। मेरे अंदर बेटा जी सांस लेने की कितनी कैपेसिटी है। एक तो मैं जो नॉर्मली ले रही हूं और एक जो मैं धक्के से ले रही हूं। This is my inspiratory capacity. Let me know if I am wrong. इतनी कैपेसिटी है।
खत्म। दूसरा एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, मेरी बॉडी में एक्सपायर करने की कितनी कैपेसिटी है। एक तो जो मैं नॉर्मली एक्सपायर कर रही थी, प्लस एक जो मैं धक्के से एक्सपायर कर रही थी, this is my capacity, let me know if I am wrong. खत्म। टोटल लंग कैपेसिटी, मेरे टोटल लंग में कितनी कैपेसिटी है, सारी TV, IRV, ERV plus residual volume, this is my total lung की कैपेसिटी। खत्म। हाँ जी, खत्म। वाइटल कैपेसिटी, वाइटल मतलब जो मेरी वाइटल एक्टिविटीज में, मेरी डे टू डे एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर सकती है, उसे कहते हैं वाइटल कैपेसिटी। क्या रेजिडुअल वॉल्यूम कभी भी पार्टिसिपेट कर सकती है? कभी नहीं कर सकती। तो क्या इसको छोड़कर TV, IRV plus ERV vital capacity हो गए। चार कैपेसिटी याद करा दी, inspiratory capacity, expiratory capacity, vital capacity, total lung capacity. Inspiratory, inspiratory capacity, मेरे अंदर कितना इंस्पायर करने का हिम्मत है, TV plus IRV. Expiratory capacity, मेरे अंदर एक्सपायर करने की कितनी कैपेसिटी है, नॉर्मल प्लस धक्के से ERV. Total lung capacity, TV, IRV, ERV, RV. Vital capacity, जो वाइटल कैपेसिटीज में, जो वाइटल एक्टिविटीज में, जो हमारी डे टू डे लाइफ की एक्टिविटीज में रोल प्ले करेगी, that is termed as vital capacity. Residual volume तो लंग में बची रह जाती है, वो तो कभी बाहर निकलती ही नहीं है, कभी पार्टिसिपेट करती ही नहीं है, तो उसको छोड़कर बाकी सारी की सारी वॉल्यूम्स वाइटल कैपेसिटी। क्या हो गई? Vital capacity. Last but not the least is the functional capacity. Functional capacity जो अपना फंक्शन शो कर रही है, जो फंक्शनल है अंदर, तो अंदर जो बची रह जाती है प्लस रेजिडुअल वॉल्यूम, ये एक लास्ट आपको याद करना पड़ेगा। सॉरी, फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी, इसको भी याद करने की क्या ही जरूरत है, अगर आप नाम ध्यान से देखोगे तो आपको समझ आ ही जाएगा। फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी, कितनी ऐसी कैपेसिटी है जो लंग में बची रह गई, तो एक तो आरवी प्लस एक जो धक्के से निकालने वाला सांस था वो बचा रह गया। हम तो नॉर्मल सिर्फ टीवी ही निकालते हैं। So this is functional residual capacity. ये चार कैपेसिटीज हमारी अंदर होती हैं। So these were the Capacities and the volumes. Capacities and volumes. मैं फिर से वॉल्यूम सारी की सारी रिवाइज करा रही हूँ। नंबर वन मेरे पास यहाँ पर था टाइडल वॉल्यूम। टाइडल वॉल्यूम का मतलब होता है एक नॉर्मल सांस में जितना मैं सांस ले सकती हूँ या छोड़ सकती हूँ, जो था 500 ml। एक बार में 12 से 16 बार सांस लेते हैं तो हो गया 6000 to 8000 tidal volume. Inspiratory reserve volume, जो मेरे पास धक्के से मैं सांस लिया जा सकता है फोर्सिबल इंस्पायरेशन के साथ 2500 से 3000 ml inspiratory reserve volume. Expiratory reserve volume जो धक्के से सांस छोड़ा जा सकता है, एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम 1000 से लेके 1100 ml and residual volume जो बची रह गई 1100 से 1200 ml। These are the volumes. Capacities, पांच कैपेसिटी कौन कौन सी? इंस्पायरेटरी कैपेसिटी, मेरी बॉडी में सांस लेने की कितनी कैपेसिटी है, टीवी प्लस धक्के से सांस लेने वाली। एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, एक जो नॉर्मल एक्सपायर करती हूँ प्लस जो धक्के से एक्सपायर कर सकती हूँ। टोटल लंग कैपेसिटी, सारी की सारी वॉल्यूम्स को जोड़ दो, सारी की सारी लंग कैपेसिटी हो गई। वाइटल कैपेसिटी, जो सिर्फ वाइटल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करेगी, रेजिडुअल वॉल्यूम को छोड़कर बाकी सारी वॉल्यूम्स टीवी, आईआरवी, ईआरवी, सब की सब वाइटल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट कर रही होती हैं, vital capacity. Last but not the least is the functional residual capacity, जो नॉर्मल सांस छोड़ने के बाद बची रह गई उसे कहते हैं functional residual capacity, which is ERV plus RV. एक चीज बची इसमें, बस मैं एक सिंगल वर्ड नहीं छोड़ूंगी यहां पर। यहां पर आपको ये किस किस से मिलकर बनी है वो तो समझ में आ गया, लेकिन आप इस नॉर्मल बॉडी को कर कैसे रहे हो, मतलब ये आपकी बॉडी के अंदर हो कैसे रही हैं, उनकी थोड़ी डिस्कशन कर लेते हैं। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी मेरे को अपनी बॉडी में दी करके दिखाओ, ठीक है, मैं करके दिखाती हूँ, मैं सब कुछ करके दिखा रही हूँ तुमको। ये किस किस से मिलकर बनी है वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन इसको करके दिखाओ तो मैं आपको करके दिखा रही हूँ। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी करके दिखाती हूँ। इंस्पायरेटरी कैपेसिटी में पहले टीवी होता है, फिर आईआरवी होता है। तो पहले तो मैं नॉर्मल सांस लेती हूँ और फिर मैं धक्के से सांस लेती हूँ। इसका मतलब इंस्पायरेटरी कैपेसिटी नॉर्मल सांस लेना प्लस धक्के से सांस लेना, मैंने आपको इंस्पायरेटरी कैपेसिटी करके दिखा दी, ठीक है। दूसरा है एक्सपायरेटरी कैपेसिटी, मैं आपको एक्सपायरेटरी कैपेसिटी करके दिखाती हूँ।
नॉर्मल सांस छोड़ा, धक्के से सांस छोड़ा, एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। तो जितना मैं मैक्सिमम एक्सपायर कर सकती हूँ उसे एक्सपायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। जितना मैं मैक्सिमम इंस्पायर कर सकती हूँ उसे इंस्पायरेटरी कैपेसिटी कहते हैं। खत्म, दोनों चीजें क्लियर। टोटल लंग कैपेसिटी, मेरे टोटल लंग में कितनी कैपेसिटी है टोटल एकोमोडेट करने के लिए, जितना मैं वॉल्यूम, मतलब एक बार धक्के से सांस छोड़ दो, अब लेना शुरू करो, ईआरवी लिया, अब नॉर्मल वाला टीवी लिया, अब आईआरवी लिया, और रेजिडुअल तो अंदर है ही। समझ रहे हो ना तुम? मैंने क्या किया, मेरे को चारों दिखानी है तुमको, तो मैंने या तो धक-, पूरा सांस निकाल दिया फिर शुरू करी प्रोसेस, या फिर पू-, पूरा सांस भर लिया फिर शुरू करी प्रोसेस। अभी मैंने पूरा सांस भर लिया तो पहले मैं क्या निकालूंगी, आईआरवी, अब टीवी, अब ईआरवी, और बॉडी के अंदर आरवी तो है ही। तो टोटल लंग कैपेसिटी होती है जो टोटल मेरा लंग एकोमोडेट कर सकता है। वाइटल कैपेसिटी क्या होती है, आरवी हटा दो, जो या तो फोर्स्ड एक्सपायरेशन के बाद जितना सांस मैं ले सकती हूं, ध्यान से सुनना, इस स्टेटमेंट में कंफ्यूजन होती है, बाकी सब आपको क्लियर हो जाएगा। वाइटल कैपेसिटी की स्टेटमेंट में कंफ्यूजन होती है। वाइटल कैपेसिटी का मतलब है बेटा, ध्यान से सुनते जाना, वाइटल कैपेसिटी का मतलब क्या है, IRV plus TV plus ERV, या फिर तुम उल्टा लिख लो, ERV plus TV plus IRV। मैं करके दिखा रही हूं कैसे। आईआरवी धक्के से सांस लिया, तो इसका मतलब पहले पूरा भर लेती हूँ, अभी दिखाती हूँ तुमको, पहले आईआरवी निकाल के दिखाती हूँ, निकाल के दिखा दी। अब मैं तुमको टीवी निकालती हूँ, टीवी, अब ईआरवी निकालती हूँ। ये ही तीन वॉल्यूम थी जो मेरे को पार्टिसिपेट करके दिखाई, इसके अलावा मेरे में हिम्मत नहीं है सांस ऊपर नीचे करने की। ये थी मेरी वाइटल कैपेसिटी। जब मैंने पहले पूरा फोर्स्ड एक्सपा-, फोर्स्ड इंस्पायरेशन कर लिया था और उसके बाद एक्सपायरेशन किया, उसके बाद सांस बाहर निकाला, तो उसे मैंने बोला वाइटल कैपेसिटी। या फिर इसका जस्ट ऑपोजिट, पूरा फोर्स्ड एक्सपायरेशन कर दो, सारा सांस बाहर निकाल दो एकदम। अब सांस लेना शुरू करो, पहले तो धक्के से निकाला हुआ लिया, फिर अब नॉर्मल वाला, टीवी वाला, और अब धक्के से आईआरवी।
तो फोर्स्ड एक्सपायरेशन करने के बाद जो इंस्पायर करा या फिर फोर्स्ड इंस्पायरेशन करने के बाद जो एक्सपायर किया उसे वाइटल कैपेसिटी कहते हैं। वो किस किस से मिलकर बना है वो आपको याद है, वो आपको क्लियर है, लेकिन इनकी स्टेटमेंट के ऊपर क्वेश्चन आते हैं जो बहुत ज़रूरी हैं। मैंने आपको अपनी बॉडी में करके दिखाए, बहुत ढंग से समझाने की कोशिश करी। किसी स्टूडेंट को फिर भी कोई कंफ्यूजन रह गई है, आप प्लीज़ पीछे जाके एक बार इसको वापस से देख लीजिएगा, क्योंकि हमें आगे कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है। अब मैं इसकी NCERT पढ़ देती हूँ। Inspiratory capacity, total volume of a air a person can inspire after a normal expiration. Normal सांस छोड़ा था, उसके बाद जितना मैं टोटल सांस ले सकती हूँ उसे कहा जाता है inspiratory capacity. Total volume of air a person can expire after normal inspiration. Normal सांस ले रखा था, अब जितना छोड़ सकती हूँ उसे कहते हैं एक्सपायरेटरी कैपेसिटी। लेकिन वाइटल कैपेसिटी होता है फोर्स्ड एक्सपायरेशन के बाद इंस्पायर करना, एक वॉल्यूम जो मैं अंदर ले सकती हूँ, या फिर इसका ऑपोजिट, फोर्स्ड इंस्पायरेशन के बाद एक्सपायर करना, ब्रीद आउट करना, उसे कहते हैं vital capacity. Total lung capacity जितनी टोटल एक लंग अकोमोडेट कर सकता है उसे कहते हैं, और एक वॉल्यूम जो अंदर रह जाती है नॉर्मल सांस छोड़ने के बाद उसे कहा जाता है फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। ठीक है, तो ये अपना NCERT अपना पढ़ के देख लो, तुमको समझ में आ जाएगा। मैंने हर लाइन हर वर्ड उसमें कहाँ पे उसका क्या मतलब था वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है, चलो, तो ये अपने पास यहाँ पर हो रहा है। अब बात करते हैं हम ऑलमोस्ट इस चैप्टर के आखिरी पोर्शन की तरफ बढ़ते हुए किस तरीके से गैसेस का एक्सचेंज हो रहा होता है। We did not talk about alveoli उसके बारे में, तो मैंने आपको बोला था लास्ट में, वहाँ तक चीज़ें पढ़ाकर आपको छोड़ दी थी कि ये मेरे पास मेरी इर्रेगुलरली वॉल्ड एल्वियोलाई थी जहाँ पर ब्लड वेसल्स आ रही थी, इनके बीच में गैसेस का एक्सचेंज हो रहा था। उस गैसेस के एक्सचेंज के बारे में मैंने कोई भी डिस्कशन नहीं करी, कोई भी बात नहीं करी। अब उसके बारे में बात कर लेते हैं, ध्यान से सुनते जाना, 20-25 मिनट का लेक्चर और बचा है, ध्यान से सुनते जाना। अब मेरे पास एल्वियोलाई ये है और यहाँ तक पहुँचा हुआ है ब्लड, ब्लड वेसल। इनके बीच में ही O two C O two का एक्सचेंज होता है। वो O two C O two का एक्सचेंज किसकी वजह से हो रहा है? डिफ्यूजन की वजह से हो रहा है। अब आप सबको पता है, बचपन से आप पढ़ते आए हो डिफ्यूजन क्या होता है। डिफ्यूजन का मतलब होता है एक जगह पर कंसंट्रेशन ज़्यादा है, दूसरी जगह पर कंसंट्रेशन कम है, तो एक हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जब चीज़ें मूव करती हैं उसे हम डिफ्यूजन कहते हैं। तो अगर मुझे यहाँ पर O2 इसको भेजनी है और इससे CO2 लेनी है तो नंबर वन एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होना चाहिए। इसका मतलब यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड कम होनी चाहिए और यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होनी चाहिए, जबकि यहाँ ऑक्सीजन ज़्यादा होनी चाहिए और यहाँ ऑक्सीजन कम होनी चाहिए, तभी ऑक्सीजन यहाँ से यहाँ जा पाएगी और कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ से यहाँ जा पाएगी। सो, मुझे जो एल्वियोलाई है और ब्लड वेसल्स हैं, टिश्यूज मेरे पास हैं, उनके बीच में O two C O two का एक्सचेंज करना है। वो O two C O two का एक्सचेंज मैं डिफ्यूजन के द्वारा करती हूँ और डिफ्यूजन में मुझे हमेशा एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ज़रूरी होती है। उसके अलावा अब इन दो मेम्ब्रेन के अक्रॉस में चेंज कर रही हूँ तो मेम्ब्रेन अगर बहुत मोटी होगी तो उसमें से निकल के जाना मुश्किल होगा, अगर मेम्ब्रेन पतली होगी तो निकल के जाना आसान होगा। तो दूसरी डिफ्यूजन मेम्ब्रेन के थिकनेस पर भी डिपेंड करती है, ठीक है, मेम्ब्रेन के थिकनेस पे भी डिपेंड करती है। Last but not the least is solubility of gases. Gases कितनी सॉल्युबल हैं नहीं हैं, इन तीन चीज़ों के ऊपर यहाँ पर डिफ्यूजन होगी या नहीं होगी, O two C O two का एक्सचेंज होगा नहीं होगा, वो डिपेंड करता है। तो मेरी जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस हैं वो एल्वियोलाई ब्लड के बीच में हो रही होती हैं, फिर ब्लड और टिश्यू के बीच में हो रही होती हैं। यहाँ पर blood O two C O two को उठाकर लेकर जाएगा, फिर यह ब्लड कहाँ पर जाएगा? हमारे सेल्स के पास, हमारे टिश्यूज के पास। वहां पर भी ओ टू और सी ओ टू के बीच में एक्सचेंज कर रहा होगा। तो हर जगह पर वो जो O two C O two का एक्सचेंज होता है वो डिफ्यूजन से होता है, जो तीन चीजों पर डिपेंड करेगा, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, मेम्ब्रेन की thickness and solubility of gases.
कंसंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब कितना कंसंट्रेशन है, कितना पार्शियल प्रेशर है, किसका प्रेशर कहां पर कितना है, उसी को तो कंसंट्रेशन कहेंगे ना। अब पानी का कंसंट्रेशन तो हम उसका प्रेशर कितना लगा रहा है उसके बेसिस पे कैलकुलेट कर लेते हैं, लेकिन मुझे एक गैस का वो कंसंट्रेशन कैलकुलेट करना है तो गैस का तो कंसंट्रेशन हम प्रेशर की टर्म्स में कैलकुलेट करते हैं। और chemistry में आप पढ़ते हो एक गैस का जब हम प्रेशर देखते हैं, एक इंडिविजुअल गैस का, उसे पार्शियल प्रेशर कहा जाता है। टोटल प्रेशर तो एक चीज हो गई, पार्शियल प्रेशर मतलब एक गैस ने जो कंट्रीब्यूट किया, दैट इज पार्शियल प्रेशर। यह आपका chemistry का टर्म होता है। I am not going to explain what is partial pressure और not, but pressure contributed by an individual gas is termed as the partial pressure. उसके ऊपर अपने पास यहाँ पर चीजें डिपेंड करेंगी। तो फिर से एक बार मैं बोल रही हूँ, अब वन बाय वन करके मैं इसको कंसंट्रेशन ग्रेडियंट को डिटेल में पढ़ाऊंगी, सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस को अपने पास डिटेल में पढ़ाऊंगी, मेम्ब्रेन की गैसेस को, अ, अ, सॉरी मेम्ब्रेन की थिकनेस को डिटेल में पढ़ाऊंगी। सुनते जाना, सुनते जाना। मैंने आपको क्या कहा, हमारे पास सबसे पहले ये मेरी एल्वियोलाई हैं, ठीक है। एल्वियोलाई और ब्लड के बीच में O two C O two का एक्सचेंज हुआ। ये ब्लड सेल्स तक, टिश्यूज तक जाएगा, वहां पर ही तो हमको O2 पहुंचाना है और उनसे CO2 लेनी है, वहां पर भी एक्सचेंज कर रहा होगा। ये सारा का सारा एक्सचेंज सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा होता है, जो तीन चीजों पर डिपेंड करेगा, concentration gradient, solubility of gases, membrane की थिकनेस। वन बाय वन करके पढ़ा रही हूं। सबसे पहले मेरे पास यहां पर क्या आता है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। अब देखते जाना। सबसे पहले ये है मेरी एल्वियोलाई। एल्वियोलाई में ऑक्सीजन का जो कंसंट्रेशन है, उसका जो प्रेशर है, वो होता है 104 mm ऑफ Hg। ये आपको याद करना पड़ेगा, ये रटना पड़ेगा। फिर उसके बाद फिर हमारे पास यहां पर ये पल्मोनरी वेन थी, याद है ना, पल्मोनरी वेन लेकर जाती है ब्लड को, पल्मोनरी आर्टरी लेकर आती है ब्लड को लंग्स तक, याद है ना। तो पल्मोनरी वेन के अंदर फिर O2 जाएगा और वो O2 का पार्शियल प्रेशर वहां पर होता है 95 mm ऑफ Hg, ठीक है। वहां से वहाँ से वो ब्लड टिश्यूज तक पहुंचेगा। ये मान लो मेरा टिश्यू है, टिश्यू में पार्शियल प्रेशर होता है 40 एम एम ऑफ एच जी, और जितना टिश्यू में उतना ही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ये भी होता है 40 एम एम ऑफ एच जी। तो ये टोटल, और बाहर एटमॉस्फेयर में पार्शियल प्रेशर होता है 159 M M of H G. Concentration देखते जाना, हवा में कितनी कंसंट्रेशन है 159, एल्वियोलाई में 104, इसीलिए तो 159 से 104 की तरफ आया। फिर इस ब्लड में जो ऑक्सीजनेटेड है, जिसमें ऑक्सीजन मिल जाएगी उसे ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं, उसमें 95, इसीलिए तो 104 से 95 की तरफ आया। फिर टिश्यू तक, टिश्यू में 40, तो 95 से 40 की तरफ गया। फिर अगला तो जैसा टिश्यू वैसा ही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, उसमें भी 40, वो 40 वापस यहाँ तक आया, ये बोला मेरे पास तो सिर्फ 40 ही है, यहाँ पर दे दो प्लीज, फिर से दे दिया जाता है। इसीलिए ये कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के होने की वजह से गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है, एटमॉस्फेयर से टिश्यूज तक ऑक्सीजन जा रही है। जबकि इसका जस्ट ऑपोजिट कार्बन डाइऑक्साइड में है। कार्बन डाइऑक्साइड में टिश्यूज जो हैं, कार्बन डाइऑक्साइड टिश्यूज में बनती है, वहाँ पर 45 एम एम ऑफ एच जी था। जितना टिश्यूज में उतना ही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी 45 एम एम ऑफ एच जी था। ठीक है, उसके बाद ये है एल्वियोलाई। एल्वियोलाई में 40, और जितना एल्वियोलाई में उतना ही इधर, इधर बहुत मुश्किल नहीं होगा आपको याद करना। तो एल्वियोलाई में भी 40 M M of H G carbon dioxide, और जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है उसमें भी कम 40, और बाहर एटमॉस्फेयर में 0.3। तो इसीलिए बनी थी कहाँ? सेल्स में, वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से एल्वियोलाई में आई, एल्वियोलाई से बाहर एटमॉस्फेयर में आ गई। तो हम सारे पार्शियल प्रेशर ऐसे याद रखेंगे। तो हमारे पास एक O2 है, एक CO2 है, दोनों को अगर इधर से उधर मूव करना है तो एक कंसंट्रेशन का ग्रेडियंट प्रेजेंट होना चाहिए, जो कि सबसे पहले एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में ये कितनी है 159, 159 से किधर आएगी? एल्वियोलाई में, एल्वियोलाई में 104, फिर वहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड 95, ऑक्सीजनेटेड ब्लड से किस में जाएगी अपने पास? टिश्यूज में, टिश्यूज में कितना होगा? 40, टिश्यूज से as it is deoxygenated blood के अंदर उसमें भी कितना? 40। इसका जस्ट ऑपोजिट याद करते हैं CO2 में। CO2 कहाँ बनी थी? टिश्यूज में, कितना था?
45, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में भी 45, एल्वियोलाई, एल्वियोलाई में थोड़ा सा चेंज कर दो 40, जितना एल्वियोलाई में उतना ही ऑक्सीजनेटेड ब्लड में 40, और बाहर एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में 0.3। So because of this concentration gradient हमारी जो गैसेस हैं वो इधर से उधर मूव कर रही हैं, इधर से उधर अपने पास जा रही हैं। आई होप आपको पहला पोर्शन क्यों डिफ्यूजन हुआ, number 1 reason concentration gradient के होने की वजह से वो समझ आ गया होगा, याद हो गया होगा। ये सारे पार्शियल प्रेशर हैं। कार्बन डाइऑक्साइड याद करना ज़्यादा टफ नहीं है, 45 और 40 दो यूज हैं और एक 0.3 है। ये थोड़ा सा है 159, 104, 95, 40, 40। सो ये अपने पास नंबर 1 रीजन हो गया कंसंट्रेशन ग्रेडियंट। ये कंसंट्रेशन ग्रेडियंट प्रेजेंट होता है, इसीलिए अपने पास यहाँ पर चेंज एक्सचेंज होता है। तो O2 में कंसंट्रेशन ग्रेडियंट एल्वियोलाई से ब्लड टिश्यूज की तरफ है, जबकि CO2 में उल्टा टिश्यूज से एल्वियोलाई की तरफ है। नेक्स्ट रीजन नंबर 1 मैंने आपको याद करा दिया, concentration gradient. Solubility of gases के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये ज्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है। कार्बन डाइऑक्साइड 20 से 25 गुना ऑक्सीजन के कंपैरिजन में ज्यादा सॉल्युबल होती है, तो वो ज्यादा डिफ्यूज कर सकती है। कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा डिफ्यूज कर सकती है, 20 से 25 गुना ज्यादा सॉल्युबल होती है। बस इतना याद करना है। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो O2 के कंपैरिजन में 20 से 25 गुना ज्यादा सॉल्युबल होती है, इसीलिए अपने पास वो ज्यादा डिफ्यूज कर सकती है। नेक्स्ट, थिकनेस, मेम्ब्रेन की थिकनेस के बारे में बात कर लेते हैं। अब तुमको डर लगा होगा देखकर, बाबा रे बाबा, ये तो एल्वियोलाई, ये ब्लड वेसल और इनके बीच में कुछ और सब्सटेंस भी भरा होगा। मतलब लेयर नंबर 1 जो एल्वियोलाई की मेम्ब्रेन है, नंबर 2 जो ब्लड वेसल की मेम्ब्रेन है, नंबर 3 जो इन दोनों के बीच में भरा हुआ सब्सटेंस है। इन तीनों के तीनों मेम्ब्रेन को क्रॉस करके फिर डिफ्यूजन होगी। इन तीनों के तीनों मेम्ब्रेन को क्रॉस करके फिर डिफ्यूजन होगी। इसका मतलब जो यहाँ डिफ्यूजन हो रही है उसमें 3 लेयर पार्टिसिपेट कर रही हैं। कौन-कौन सी? एक तो एल्वियोलाई की देखो एल्वियोलाई, ये मेरे पास एल्वियोलाई है ना, तो एल्वियोलाई की बाहर वाली मेम्ब्रेन, तो इसीलिए इसे कह देते हैं हम स्क्वैमस, थिन स्क्वैमस एपिथेलियम, ठीक है। अब ये ब्लड वेसल है, कैपिलरी है, कैपिलरी के अंदर वाली मेम्ब्रेन एंडोथीलियम, तो endothelium of alveolar capillaries, artery तो पहुँची नहीं होगी यहाँ पर, छोटी छोटी कैपिलरीज ही पहुँच पाई होंगी, और उनके बीच में भरा हुआ उनका बेस बनाने वाला सब्सटेंस बेसमेंट मेम्ब्रेन। तो तीन मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती हैं, इन तीन मेम्ब्रेन को क्रॉस करके O two C O two का एक्सचेंज होता है। Thin squamous epithelium of alveoli, endothelium of alveolar capillaries and basement substance between them, इन तीनों को क्रॉस करके अपने पास क्या होता है, हमारे पास डिफ्यूजन होता है। कमाल की बात है, हैं ये तीन मेम्ब्रेन, लेकिन इनकी टोटल थिकनेस वन एम एम से भी कम है, वन एम एम से भी कम, तीनों को मिला के, इसीलिए इनके बीच में डिफ्यूजन हो जाती है। तो तीन चीजें मेरे पास यहाँ पर हो गई, डिफ्यूजन के तीन रीजन मैंने आपको याद करा दिए। नंबर वन था कंसंट्रेशन ग्रेडियंट, O2 के अंदर 159, 104, 95, 40, 40। CO2, CO2 के अंदर मेरे पास यहाँ पर क्या क्या था, फटाफट 45, 40, 40, 0.3, 45, 45, 40, 40, 0.3। सॉल्युबिलिटी CO2 की 20-25 टाइम ज्यादा होती है। डन। डिफ्यूजन मेम्ब्रेन तीन लेयर हैं, thin squamous epithelium of alveoli, endothelium of alveolar capillaries, उनके बीच में भरा हुआ बेसमेंट सब्सटेंस, लेकिन थिकनेस 1 एम एम से भी कम। खत्म। तो ये तीन रीजन होते हैं, इन तीनों रीजंस की वजह से हमारे पास जो एक्सचेंज है गैसेस का वो हो रहा होता है। ठीक है, अब तुम्हारे पास एक क्वेश्चन तुमको दिमाग में नहीं आया, ठीक है, इधर 159 थी, इधर 104 थी, इधर 95 थी, इधर अपने पास 40 थी, जो भी थी, O2 इधर से उधर जा रही थी, इस O2 को लेकर कौन जा रहा है? हाँ, ये जो O2 जा रही है पूरी की पूरी, ठीक है, हमने मान लिया जा रही है, लेकिन इस O2 का ट्रांसपोर्ट कर कौन रहा है? लास्ट दो टॉपिक बचे हैं बस। O2 CO2 का ट्रांसपोर्ट कौन कर रहा है और बीमारियाँ, बस रेगुलेशन बीमारियाँ, तो ध्यान से सुन लेना बस, बहुत बहुत लास्ट का 15-20 मिनट का टॉपिक बचा है, ध्यान से सुन लो।
मैंने कहा O2 जा रहा है, CO2 आ रहा है, लेकर कौन जा रहा है? तो 97% तो आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन नामक एक चीज होती है, रेड कलर्ड, और ऑक्सीजन लेकर जा रहा है, सॉलिड तो होगा, सॉलिड बॉडी होगी, तो आयरन कंटेनिंग ये होता है। तो हमारे पास ब्लड में आरबीसीज होती हैं जिसमें हीमोग्लोबिन होता है। वो हीमोग्लोबिन क्या कहता है, आजा बैठ जा, मेरी बद्दी पे बैठ जा, बिठा लेता है, ठीक है, यहाँ पर बिठा लेता है, बिठा लिया। तो जब एल्वियोलाई पर ऑक्सीजन अवेलेबल थी, वहाँ पर एचबी ने O2 को अपने बिठा लिया। फिर, फिर जब ये टिश्यूज पर पहुँचा, टिश्यूज पर उसने कहा चल बहन यही है तेरा, अब उतर जा। तो अब वो क्या करेगा, एच बी ओ टू उतार देगा, खुद अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन को वहाँ पर उतार देगा। ये क्या कर रहा है, टैक्सी का काम कर रहा है। और एक ऑटो में कितने लोग बैठ सकते हैं, एक कार में कितने लोग बैठ सकते हैं, चार। तो हीमोग्लोबिन बोला तो मैं भी कार से कम थोड़ी हूँ, मैं भी चार O2 को लेकर जा सकता हूँ। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी है कि एक O2 को नहीं लेके जा सकता, एक को भी लेके जा सकता है, दो को भी लेके जा सकता है, तीन को भी लेके जा सकता है, वो तो डिपेंड करता है कितने लोग हैं। सेम चीज है, कितना ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर है उस पर डिपेंड करेगा, वो एक को लेके जाएगा, दो को लेके जाएगा, तीन को लेके जाएगा, चार को लेके जाएगा, लेकिन वो चार को लेके जा सकता है। 97% O2 का ट्रांसपोर्ट ऐसे होता है। बाकी, बाकी ऐसे ही प्लाज्मा में गुड़गुड़ा के चला जाता है, 3% प्लाज्मा में घुलकर चली जाती है O2। ठीक है, ओके। कब हीमोग्लोबिन के O2 को पद्धि बिठाएँ, कब उसको उतारें, ये कैसे पता चलेगा? देखना, जहाँ O2 ज्यादा, जहाँ O2 ज्यादा वहाँ पद्दी बिठा देना, और वो होती कहाँ है, एल्वियोलाई में होती है, राइट। जहाँ O2 कम वहाँ पद्दी उतार देना, और वो कहाँ होती है, टिश्यूज में होती है, याद। इसका जस्ट ऑपोजिट, जहाँ CO2 कम वहाँ बिठा लेना, और जहाँ CO2 ज्यादा वहाँ उतार देना। इसी तरीके से एक हाइड्रो H प्लस का कंसंट्रेशन और टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है, वो भी सेम है, जैसे CO2 है वैसा ही, ज-, जो CO2 का अपने पास है सेम।
सिर्फ ऑक्सीजन ज़्यादा होनी चाहिए, वहाँ पर हमको हीमोग्लोबिन की बाइंडिंग करवानी है। जहाँ ऑक्सीजन कम होगी वहाँ हीमोग्लोबिन का डिसोसिएशन करवाना है। अगर क्वेश्चन में पीएच आ जाए तो आपको याद है pH is inversely proportional to H plus का कंसंट्रेशन। पीएच आ जाए तो बेटा जी गलत मत करना। नीट में हमेशा ऐसा ही होता है, हमेशा नीट में ऐसा ही होता है, कभी NCERT से बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा, ये आ जाएगा। They, those people do expect कि आपको एटलीस्ट इतना तो पता होना चाहिए ना कि मैंने H प्लस लिख दिया तो तुम्हारा ध्यान है कि नहीं है कि तुमने H प्लस ही उसको पढ़ा। पीएच आ गया तो यूँ नहीं कि बस ऐसे रट लिया मैंने कि PO2 हाई जहाँ पर होगा लो होगा, बाकी सारी चीजें उसका जस्ट ऑपोजिट ना बेटा। CO2 H प्लस टेम्परेचर कम, O2 ज्यादा, तो बिठा लेना। इसका जस्ट ऑपोजिट, CO2 H plus temperature ज्यादा, O2 कम, उतार देना। लेकिन अगर पीएच आ जाए, pH is inversely proportional to H plus का कंसंट्रेशन, तो इन फैक्टर्स के ऊपर बाइंडिंग डिपेंड करेगी, ठीक है। और 100 एम एल अगर आप ऑक्सीजनेटेड ब्लड देखो, अगर 100 एम एल ब्लड है वो 5 एम एल ऑक्सीजन डिलीवर करता है नॉर्मल कंडीशन। अगर 100 एम एल खून है वो 5 एम एल ऑक्सीजन डिलीवर कर देगा, ठीक है। इसका अब बात करते हैं CO2 का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है। CO2 का ट्रांसपोर्ट थोड़ा अलग है। एक तो ऐसे ही 20-30% तो जैसे इसका था हीमोग्लोबिन के थ्रू, तो वो भी हीमोग्लोबिन के साथ उसके पद्दी बैठ जाता है, कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन बनाता है। किस पर डिपेंड करेगा, बनाए कि ना बनाए। तो जहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा हो, जो कहाँ होती है, टिश्यूज पे, तो कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन बना देना। और जहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड कम हो वहाँ पर दोनों को अलग-अलग कर देना। देख लो, दिख रहा है तुमको, एल्वियोलाई पर उतर गई, सीधी सी बात है। और O2 इसका जस्ट ऑपोजिट, O2 ज्यादा होनी चाहिए, यहाँ O2 कम होनी चाहिए, जैसे इसमें अपन ने किया था। लेकिन क्या इसका CO2 ऊपर बैठेगी नहीं बैठेगी वो इन दोनों पर डिपेंड नहीं करता, नहीं। CO2 का हीमोग्लोबिन के साथ एसोसिएशन होगा या डिसोसिएशन होगा वो H प्लस की कंसंट्रेशन के ऊपर, टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड नहीं करता है।
ठीक है, बस ठीक है। तो मैंने आपको क्या बोला, मैं फिर से रिवाइज कराती हूँ, ध्यान से देखते जाना। मेरे पास यहाँ पर ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट, मैंने कहा एल्वियोलाई से टिश्यू तक ऑक्सीजन जाती है, लेकिन वो ऑक्सीजन जाती कैसे है, वो ट्रांसपोर्टेशन होता कैसे है? 97% आरबीसीज के द्वारा हीमोग्लोबिन उनमें होता है, रेड कलर्ड आयरन कंटेनिंग, उसकी वजह से होता है। ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन एसोसिएट होती है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है। ये चार ऑक्सीजन लेकर जा सकता है और कहाँ ये बनेगा, कहाँ ये टूटेगा, वो डिपेंड करता है पार्शियल प्रेशर पर। जहाँ ऑक्सीजन ज्यादा वहाँ एच बी ओ टू बनेगा, जहाँ ऑक्सीजन कम वहाँ हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन अलग हो जाएगी। हो गई ना डिलीवरी ऑक्सीजन की। टिश्यूज में ऑक्सीजन कम होती है और हीमोग्लोबिन ने बोला कि जहाँ ऑक्सीजन कम होगी मैं वहाँ ऑक्सीजन को अलग कर दूँगा अपने आप से, टिश्यूज पे ही मेरे को ऑक्सीजन डिलीवर करवानी है, और देखो हो गई डिलीवरी। जबकि बाकी सारी की सारी चीजें इसकी ऑपोजिट होनी चाहिए। लेकिन अगर क्वेश्चन में पीएच दिया मिल जाए तो pH is always inversely proportional to H, तो फिर इन डाटा को चेंज कर देना। तो जब जब ये कंडीशंस होंगी एच बी ओ टू बनता है, जब जब ये कंडीशन होंगी H B O two dissociate होता है। हंड्रेड एम एल ऑक्सीजन पाँच, हंड्रेड एम एल ब्लड पाँच एम एल ऑक्सीजन डिलीवर कर देता है। ठीक है, इसके अलावा सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है? सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट बीस तीस परसेंट ऐसे ही, लेकिन वो हमारे पास इसके ऊपर डिपेंड नहीं कर रहा होता है, ना H प्लस की कंसंट्रेशन पे ना टेम्परेचर पे, वो सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड और O2 के पार्शियल प्रेशर पर डिपेंड करता है। जहाँ सी ओ टू ज़्यादा होगी वहाँ हीमोग्लोबिन पे बैठ जाएगा, जहाँ पे लोग ज़्यादा वहाँ वो कार में बैठ जाएँगे, जहाँ पे लोग कम वहाँ कार से उतर जाएँगे। वही बात है अपने पास। अब तुम खुद देख लो, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा कहाँ होती है, कार्बन डाइऑक्साइड कम कहाँ होती है, खत्म। तो यहाँ पर सी ओ टू की बाइंडिंग हो गई, यहाँ पर हट गया। और 100 M L deoxygenated blood 4 M L C O two deliver करता है। ऑक्सीजन कितनी डिलीवर करता है? 5 एम एल। तो ये याद रखना। तो 4 एम एल ऑक्सीजन डिलीवर करता है, सॉरी 4 एम एल सी ओ टू डिलीवर करता है और 5 एम एल ओ टू डिलीवर करता है। तुम कहोगे बाकी ओ टू का, बाकी सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट सात परसेंट प्लाज्मा के थ्रू, जैसे ऐसे ही घुल घुला के ऑक्सीजन चली गई थी, ऐसे ही घुल घुला के सी ओ टू चली गई।
अब O2 तो यहीं खत्म हो गई थी 97% आरबीसी के द्वारा और बची हुई 30% प्लाज्मा के द्वारा। CO2 में भी दो चीजें सेम हैं, 20-30% हीमोग्लोबिन के आरबीसी के द्वारा और 7% प्लाज्मा के द्वारा। बाकी 70% वो होती है बाइकार्बोनेट्स के थ्रू। किसके थ्रू? बाइकार्बोनेट्स के थ्रू। क्या होता है बाइकार्बोनेट्स? हमारे पास आरबीसीज में मेनली एक एंजाइम होता है, उसे हम कहते हैं कार्बोनिक एनहाइड्रेस। ये एंजाइम क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को H2O के साथ मिलाता है और H2CO3 बनवा देता है। ठीक है, H2CO3 further H plus और HCO3 minus में टूट जाता है। ये सब कौन करवा रहा है ये प्रोसेस? कार्बोनिक एनहाइड्रेस। ठीक है, अब टिश्यू में कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा है, ज्यादा है, ठीक है, तो वो क्या करेगी, वो H2O के साथ मिलेगी, H2CO3 बनाएगी और H प्लस और HCO3 माइनस में टूट जाएगी। ठीक है, अब, अब ये सारी चीजें वापस जाना, अब ये ऐसे अपने पास ब्लड में घुल गया, अब ये सारा का सारा एल्वियोलाई की तरफ जाना शुरू होगा। जब एल्वियोलाई में पहुंचेगा, वहां पर देखेगा कार्बन डाइऑक्साइड कम है, तो उल्टी प्रोसेस शुरू हो जाएगी। ये वापस से HCO3 माइनस बनाएंगे, HCO3 माइनस CO2 H2O में टूट जाएगा, H2O निकल जाएगा इधर उधर कहीं और CO2 बाहर निकल जाएगी। इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड की डिलीवरी होती है। तो मैंने आपको यहाँ पर याद करा दिया कि कैसे कैसे डिलीवरी है। फिर से एक बार लास्ट टाइम सारा का सारा सिस्टम रिवाइज कर लेते हैं, ध्यान से सुनते जाना। मैंने आपको कहा हमारे पास एल्वियोलाई से टिश्यूज तक ऑक्सीजन जा रही है, ठीक है, टिश्यूज से एल्वियोलाई तक कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, लेकिन ये सारी चीजें हो कैसे रही हैं? अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन की, 97% हीमोग्लोबिन डिलीवर कर रहा है एंड 3% प्लाज्मा में घुल घुलाकर चला जा रहा है। ठीक है, CO2 की। CO2 के अंदर थोड़ा सा तीन चीजें अपने पास हैं, दो तो एज इट इज सेम इसी जैसी, आरबीसी के हीमोग्लोबिन द्वारा 20-30%, सेम प्लाज्मा द्वारा 7%, लेकिन जो 70% है वो एक नया सिस्टम होता है बाइकार्बोनेट, उसके द्वारा हो रहा है। कैसे हो रहा है? एल्वियोलाई में ऑक्सीजन ज्यादा है, हाँ, कार्बन डाइऑक्साइड कम है, हाँ, H प्लस की कंसंट्रेशन भी कम है, टेम्परेचर भी कम है, ये सब कंडीशन है। तो हीमोग्लोबिन ने उसको कहा आ जा फिर बैठ जा पद्दी। फिर वो गया टिश्यूज तक। जब वो टिश्यूज तक पहुंचा वहां पर ऑक्सीजन कम मिला, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा मिली, H प्लस ज्यादा मिला, टेम्परेचर ज्यादा मिला। उसने कहा तेरी जरूरत इनको है, एक काम कर उतर जा। ऑक्सीजन को यहाँ उतार देगा, खुद वापस चला जाएगा दूसरी ऑक्सीजन लाने। इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट हो गया। सेम इसका जस्ट ऑपोजिट, टिश्यूज में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है, ऑक्सीजन कम है, तो हीमोग्लोबिन ने सिर्फ इन्हीं दो फैक्टर के बेसिस पे कार्बन डाइऑक्साइड को अपने पद्दी बिठा लिया, उसको फर्क नहीं पड़ता H प्लस कितना है, टेम्परेचर कितना है। जब वो एल्वियोलाई में आया, एल्वियोलाई में उसने वापस से इन चीज़ों को उतार दिया। ठीक है, इस तरीके से अपने पास यहाँ पर चीज़ें हो गई। इसके अलावा प्लाज्मा में घुल घुला के 7%, 3% ये चला गया। एक है बाइकार्बोनेट के थ्रू, कैसे? टिश्यूज में CO2 ज़्यादा है तो वो बोली चलो किसी से प्यार मोहब्बत ही कर लेते हैं, तो H2CO3 बना लिया, जो H2CO3 H प्लस और HCO3 माइनस में कन्वर्ट होके घुल घुलाकर इधर उधर घूमना शुरू कर गया। ठीक है, जब हम एल्वियोलाई में पहुंचे तो हमने देखा कार्बन डाइऑक्साइड कम है, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड होनी चाहिए, तो उल्टा करते हैं इस प्रोसेस को, सेम कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएगी। इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट होता है। 100 एम एल ब्लड 5 एम एल ऑक्सीजन डिलीवर करता है, 4 M L C O two deliver करता है। एक हीमोग्लोबिन 4 ऑक्सीजन को अपनी पद्धति पर बिठा सकता है। ठीक है, इसके अलावा ये कैसे ट्रांसपोर्टेशन होगा कैसे नहीं होगा वो पूरा का पूरा मैंने आपको याद करा दिया। लास्ट एक चार्ट दे रखा है अपने को, जिसे हम कहते हैं ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। क्या कहते हैं? ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व। क्या होती है ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व? देखो, हमारे पास जब ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर, हाँ जी, एक सेकेंड यार, किसका कुत्ता भौंक रहा है भाई, एक सेकेंड यार, मैं भी आ रही हूँ। ठीक है, सुनना आप ध्यान से। एक ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व मेरे पास यहाँ पर है, ध्यान से सुनना। जब यहाँ पर ऑक्सीजन की पार्शियल प्रेशर पर चीजें डिपेंड करती हैं, मेरे पास यहाँ पर ये है ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर और ये है कितना हीमोग्लोबिन अपने पास वहाँ पर, अ, सैचुरेट हुआ। मतलब मैंने आपको एक बात बोली थी, जैसे आपकी कार है, हीमोग्लोबिन क्या है? Haemoglobin is nothing but a taxi, right, है ना। हीमोग्लोबिन क्या होती है? टैक्सी होती है। अब एक टैक्सी में टोटल चार लोग बैठ सकते हैं, मतलब एक लिमिट होती होगी, है ना, एक लिमिट होती होगी कि ठीक है यार इतने लोग अपने पास यहाँ पर बैठ सकते हैं। लेकिन जरूरी नहीं है ना कि सारे के सारे लोग बैठे। सुनना ध्यान से, जरूरी नहीं है कि सारे के सारे लोग बैठे, इतने लोग बैठ सकते हैं, उसे हम कहते हैं सैचुरेट होना। कितनी ये टैक्सी भर चुकी है, क्या ये टैक्सी बीस परसेंट भरी है या ये टैक्सी चालीस परसेंट भरी है, ये टैक्सी साठ परसेंट भरी है, अस्सी परसेंट भरी है, हंड्रेड परसेंट भरी है, तो उसे कहते हैं हम सैचुरेशन। उसे क्या कहते हैं? सैचुरेशन, कि वो टैक्सी मेरे पास कितनी भरी हुई है। Got it?
कितनी टैक्सी सैचुरेट हो गई। अब मान लो 20% मेरे पास यहाँ पर ऑक्सीजन है, तो कुछ इतनी टैक्सी भरी होती है 20, मान लो इतना पार्शियल प्रेशर है, अभी इतनी ही ऑक्सीजन मेरे पास है। अब मैं ऑक्सीजन को तो लोगों में तो नहीं गिन सकती ना बेटा, मैं तो उसको पार्शियल प्रेशर की टर्म में ही गिनूंगी। तो जब इतनी अपने पास थी तो अपने पास मान लो 20% के आसपास हीमोग्लोबिन भर गया। फिर जैसे जैसे पार्शियल प्रेशर इसका बढ़ता गया बढ़ता गया, हीमोग्लोबिन और सैचुरेट होता गया होता गया होता गया। एक समय ऐसा आएगा उसके बाद तुम कितना भी ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर बढ़ा लेना, जब एक लोग थे तो अपना मान लो अपना जो कार है वो 25% भर गई, दो लोग आए अपनी कार 50% भर गई, तीन लोग आए अपनी कार 75% भर गई, चार लोग आए अपनी कार 100% भर गई, पांच आए चाहे अब 10 आए, मैं अब और लोगों को नहीं ले सकती, खत्म। अपनी रियल लाइफ में इस चीज को इमेजिन करके देखो, वहां पे समझ के देखो। चार लोग के बाद मैंने कह दिया मैं अपनी गाड़ी में बस चार लोग बिठा सकती हूँ, अब चाहे चार आए चाहे पचास आए, मैं अब और को नहीं बिठा पाऊंगी। तो जब इनिशियली पार्शियल प्रेशर उसका बढ़ता जा रहा था और ऑक्सीजन आती जा रही थी, आती जा रही थी, आती जा रही थी, आती जा रही थी, हीमोग्लोबिन सैचुरेट होता जा रहा था और बिठाए जा रहा था, बिठाए जा रहा था, बिठाए जा रहा था, बिठाए जा रहा था। लेकिन एक समय ऐसा आया जिसके बाद मैं कितना भी अपने पास वहां पर चीजों को बिठा लूं, पार्शियल प्रेशर कितना भी बढ़ा लूं, हीमोग्लोबिन 100% सैचुरेट हो चुका होगा, वो 100% बढ़ चुका होगा। उसके बाद वो अपनी गाड़ी में किसी को नहीं बिठाएगा और एक सिग्मॉइड कर्व यहाँ पर बन जाती है जो कि ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व NCERT के अंदर मेंशन की गई है। आई होप आप सभी को समझ में आ गया होगा। तो ये हमारे पास यहाँ पर पूरा का पूरा पोर्शन हो गया। एक बार फटाफट से देख लेते हैं मेरे पास जितनी भी चीजें मैंने आपको पढ़ाई। ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट 97% ब्लड के थ्रू होता है और 3% प्लाज्मा में घुल घुला कर होता है। हीमोग्लोबिन करता है अपने पास इसका रिवर्सिबल, उसको जोड़ लेता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन बना लेता है। मैक्सिमम चार मॉलिक्यूल्स को बिठा सकता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि चार के चार को बिठाए, पार्शियल प्रेशर पर डिपेंड करता है। पार्शियल प्रेशर जहां पर ज्यादा होगा वहां पर ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनेगा, जहां कम होगा वहां पर हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन डिसोसिएट हो जाएगा। उसके अलावा ये जस्ट ऑपोजिट कंसंट्रेशंस अपने पास होंगी। 100 एम एल ऑक्सीजनेटेड ब्लड 5 एम एल वो कर सकता है। फिर ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डिसोसिएशन कर्व का क्या मतलब है वो मैंने आपको समझा दिया। ऑक्सीजन सी ओ टू का ट्रांसपोर्ट कैसे होता है, दो तो वही सेम तरीके से जैसा अपने पास ऑक्सीजन हुआ था, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड के ऊपर एच प्लस की कंसंट्रेशन, टेम्परेचर का फर्क नहीं पड़ता है। 70% बाइकार्बोनेट के थ्रू, बाइकार्बोनेट के थ्रू कैसे, इस तरीके से बाइकार्बोनेट की फॉर्मेशन होती है टिश्यूज में, जो कि वापस उल्टी कैस कहाँ पर जाकर, एल्वियोलाई में जाकर CO2 रिलीज कर देती है। इस तरीके से six seventy percent C O two deliver होता है। हंड्रेड एम एल ब्लड पाँच एम एल ऑक्सीजन डिलीवर कर सकता है और हंड्रेड एम एल ब्लड चार, सॉरी पाँच परसेंट बोल रही हूँ, पाँच एम एल ऑक्सीजन डिलीवर करता है और चार M L carbon dioxide deliver कर सकता है। लास्ट टॉपिक रेगुलेशन। ये सब चीजें खत्म, बस टॉपिक अब कुछ नहीं बचा चैप्टर में। रेगुलेशन, ये सारी की सारी जितनी भी मेरी सांस मैं ले रही हूं, मेरी रेस्पिरेशन हो रही है, कोई ना कोई तो कंट्रोल कर रहा होगा। तो ये पूरा का पूरा जब ह्यूमन फिजियोलॉजी यूनिट मैं आपको पढ़ाऊंगी, इस पूरे के पूरे यूनिट के अंदर मैं आपको मेडुला, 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 हमारे दिमाग का मेडुला पोर्शन के बारे में ही बात कर रही होंगी। तो हमारे मेडुला में एक रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है जो हमारे रेस्पिरेशन के रिदम को बना रहा है। तो एक तो हमारे मेडुला में रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर है जो हमारे रेस्पिरेशन के रिदम को बना रहा है, यही प्राइमरी रेगुलेट करता है। उसके अलावा, उसके अलावा पॉन्स रीजन में एक होता है नीमोटैक्सिक सेंटर। आपने कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह आपने सुना होगा, थोरेक्स, नीमोथोरेक्स, ऐसा कुछ सुना होगा, कभी वर्ड सुना हो तो आपने। तो एक नीमोटैक्सिक सेंटर होता है जो पॉन्स रीजन में प्रेजेंट होता है, वो रेस्पिरेटरी चेंज रेट को चेंज करके इंस्पायरेशन के ड्यूरेशन को कम कर सकता है। ठीक है, तो जैसे मैं ऐसे जल्दी जल्दी सांस लूं तो ड्यूरेशन सांस लेने का मैंने वो कर दिया तो मेरा रेस्पिरेटरी रेट बढ़ गया। जहां एक मिनट में मैं 12 से 16 बार सांस ले रही थी, अब मैं देखो कितनी बार ले रही हूं। तो नीमोटैक्सिक सेंटर क्या कर सकता है, इंस्पायरेशन के ड्यूरेशन को कम कर देगा, यानी जो मेरा रेस्पिरेटरी रेट है उसको बढ़ा देगा। तो उससे अगर कुछ दिक्कत आ जाए तो उस दिक्कत को ये चेंज कर देता है। मान लो मेरी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन कम पड़ गई, अगर मेरी बॉडी में ऑक्सीजन कम पड़ गई बेटा जी, फिर तो मेरे को जल्दी जल्दी ऑक्सीजन चाहिए, जल्दी जल्दी सांस लेना पड़ेगा, तो वो पॉन्स अपने पास कर देता है। उसके अलावा एक होता है कीमोसेंसिटिव एरिया और एक होती है हमारी aortic arch and carotid artery. ये दोनों क्या करती हैं, जैसे ही बॉडी में H प्लस में चेंज होता हुआ दिखे या CO2 में चेंज होता हुआ दिखे, याद है ना यहां पर बहुत अफेक्ट पड़ रहा है H प्लस CO2 का, आपने देखा होगा अभी ऑक्सीजन बाइंड करेगी नहीं करेगी, उस पर H plus C O two का बहुत फर्क पड़ता है। तो हमारी बॉडी में अगर सी ओ टू की कंसंट्रेशन उसको बहुत चेंज होती हुई दिखे या फिर H प्लस की कंसंट्रेशन चेंज होती हुई दिखे, वो मिनटों में रिदम सेंटर को, ये दोनों कीमोसेंसिटिव एरिया, नाम ही बोल रहा है कीमोसेंसिटिव, केमिकल्स के लिए सेंसिटिव, एंड एओर्टिक आर्क और कैरोटिड आर्टरी, दोनों के दोनों रिदम सेंटर को सिग्नल भेजते हैं और फिर रिदम सेंटर रिदम खुद बना लेता है। तुम कहोगे फिर ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं है, मेरी बॉडी में ज़्यादा ऑक्सीजन हुई कम ऑक्सीजन हुई, क्या उससे मेरी बॉडी को कोई फर्क नहीं पड़ता? रेगुलेशन में ऑक्सीजन का कोई रोल नहीं है। मेरी बॉडी में ज़्यादा है नहीं है, पड़ी है घूम रही है, बॉडी को कोई मतलब नहीं है, बॉडी कोई चेंजेस नहीं लाएगी। लेकिन अगर सी ओ टू में H प्लस के कंसंट्रेशन में कुछ भी चेंजेस हुए, उन चेंजेस को मिनटों में aortic arch, carotid artery, chemosensitive area recognise करते हैं और मेडुला के रिदम सेंटर को कहते हैं बना दे भाई रिदम सेंटर। और इस तरीके से आपका रेगुलेशन हो रहा होता है और आपका पूरा का पूरा रेगुलेशन इस एक पन्ने पर लिखा हुआ है जो मैंने आपको याद करा दिया। बहुत टफ लगता है आधे लोगों को, मैंने यहां पर लिख दिया। मेन कौन है जो मेन रिदम बना रहा है मेडुला के अंदर? रेस्पिरेटरी रिदम सेंटर। सब इसी को सिग्नल भेजेंगे, सब इसी को सिग्नल भेजेंगे। जैसे ही H प्लस सी ओ टू में चेंज आएंगे, कीमोसेंसिटिव एरिया मिनटों में सेंसिटिव कर देगा, एओर्टिक आर्क, कैरोटिड आर्टरी मिनटों में उसको सेंस कर लेंगे, सिग्नल भेजेंगे भाई रिदम बना दे, गड़बड़ होगी बॉडी में। ठीक है। नीमोटैक्सिक सेंटर कहता है गड़बड़ हो गई, मैं खुद भी, मैं भी तो ब्रेन का ही पार्ट हूं, मेरे को भी खुद ही कुछ ना कुछ एक्शन लेना चाहिए। सिग्नल तो रिदम सेंटर को भी भेजूंगा, लेकिन मैं भी खुद कर लूं, ब्रेन का पार्ट हूं, शर्म आनी चाहिए मेरे को भी थोड़ी बहुत। तो मैं खुद भी इंस्पायरेशन की ड्यूरेशन को घटा देता हूं, मतलब जल्दी जल्दी सांस लेना शुरू कर देता हूं, रेस्पिरेटरी रेट बढ़वा देता है। तो इस तरीके से हमारी बॉडी में रेगुलेशन हो रही होती है। Last topic of this class is the disorders of respiratory system. Number one, asthma. Asthma मतलब बहुत लोगों को अस्थमा होता है, उनमें कोई ज़्यादा गड़बड़ नहीं हुई, लेकिन जो ब्रोंकाई थी और ब्रोंकियोल्स थी उसमें इन्फ्लामेशन हो गई। अब तुम खुद सोचो, ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स एक पैसेज है, एक पाथवे है, राइट? ये मेरा पाथवे है।
ये पाथवे अगर इन्फ्लामेशन इसमें हो जाएगा, ये पाथवे मेरा मोटा होगा, तो मेरे को सांस लेने में यार दिक्कत आएगी, आएगी, सीधी सी बात है, है ना। तो डिफिकल्टी होगी ब्रीदिंग में, क्योंकि कहाँ तो इतना जगह मेरे पास थी ऑक्सीजन को जाने के लिए, कहाँ वो जगह कम रह गई। और तुम्हारे नाक में जब कुछ यहाँ पे तुम निकालते हो ना, ऐसे नाक में ऐसा हाथ डाल डाल के निकालते रहते हो ना, तो वो निकालते रहते हो जब आप ऐसे, तो आवाजें आती है कि नहीं? जब नाक तुम्हारी जम जाती है ऐसे आवाज आती है कि नहीं? कुछ साउंड्स आती है कि नहीं, वीजिंग साउंड्स। तो अस्थमा में बस एक तरीके से अस्थमा को ऐसे याद रख लो, नाक बंद होने की जगह ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स बंद हो गई, इसीलिए वीजिंग साउंड भी आएगी। खत्म। Asthma is nothing but bronchi bronchioles को सर्दी लग गई। तो ब्रोंकाई ब्रोंकियोल्स में इन्फ्लामेशन होने की वजह से ब्रीदिंग में डिफिकल्टी होती है, वीजिंग साउंड आती है। तो हम इनको डायलेट कर देंगे, इसमें जगह बना देंगे, तो हम इसीलिए ब्रोंकियो डायलेटर्स दे देते हैं ऐसे पेशेंट को, सालब्यूटामॉल। आपके लेवल पर बस इतना ही याद कर लो, सालब्यूटामॉल वगैरह अपने पास दे देते हैं, ब्रोंकाई को डायलेट कर दो, खुला कर दो। ये भी याद करने की जरूरत नहीं है, बस अस्थमा में क्या होता है NCERT में जितना मेंशन है उतना याद कर लो। फिर आता है एम्फाइसीमा, ये थोड़ा गड़बड़दायक है। जो लोग स्मोकिंग करते हैं, सिगरेट पीते हैं, सिगरेट पीने वाले लोगों की एल्वियोलाई की वॉल डैमेज हो जाती है। तुम खुद सोचो, एल्वियोलाई की ऐसे वॉल थी, ठीक है, ये क्या कर रही थी, इतना सरफेस एरिया इसका था, तो बहुत सारी ऑक्सीजन को एक्सचेंज कर रही थी, फटाफट मेरी बॉडी में ऑक्सीजन पहुंचवा रही थी। मान लो इसकी वॉल डैमेज होनी स्टार्ट हो गई, डैमेज होनी स्टार्ट होगी तो इसका सरफेस एरिया कम हो जाता है, ये कुछ ऐसी ऐसी हो जाती है एल्वियोलाई, सरफेस एरिया कम। कभी भी हमको बॉडी में सरफेस एरिया बढ़ाना होता है ना, तो हम ऐसे बढ़ाते हैं। देखो, एक तो ये सरफेस एरिया, ये सरफेस एरिया तो बस इतना हुआ, इसकी जगह अगर मैं ऐसे माइक्रोविलाइज बनवा दूँ, ऐसे माइक्रोविलाई, तो सोचो अब कितना सरफेस एरिया बढ़ गया, ये, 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 इतना सरफेस एरिया बढ़ गया। तो कभी भी हमको बॉडी में सरफेस एरिया बढ़वाना होता है ना, तो हम विलाई टाइप का ऐसा स्ट्रक्चर बनवा देते हैं। तो एल्वियोलाई की वॉल एम्फाइसीमा में डैमेज हो जाती है सिगरेट स्मोकिंग की वजह से, इस तरीके की कुछ वॉल बन जाती है। अब कंपैरेटिवली कम ऑक्सीजन का एक्सचेंज हो पाएगा, मेरी बॉडी में कम ऑक्सीजन पहुँच पाएगी, क्योंकि रेस्पिरेटरी सरफेस वो हो गया। और एक दिन में तो ये होगा नहीं। एक होता है एक्यूट, एक्यूट डिसऑर्डर होते हैं जो एकदम हो जाए, और एक होते हैं क्रॉनिक जो लंबे समय से, तो जो लोग लंबे समय से सिगरेट पिए जा रहे हैं, पिए जा रहे हैं, पिए जा रहे हैं, उनको होगा। ठीक है, तो emphysema is a chronic disorder जिसमें एल्वियोलाई की वॉल्स डैमेज हो जाती हैं, सरफेस एरिया डिक्रीज हो जाता है। इसका मेन रीजन है, रीजन है सिगरेट स्मोकिंग।
और ये बड़ा खतरनाक है। अस्थमा तो जिंदगी भर चलता ही रहता है लोगों को, लेकिन एम्फाइसीमा हो गया उसके बाद तो फिर बेटा मैं कुछ कर नहीं सकते उसका, है ना। शिद्दत से खराब करी है तुमने alveoli. Last but not the least, occupational respiratory disorder. मतलब ऑक्यूपेशन की वजह से कुछ लोग इंडस्ट्रीज में काम करते हैं, वहाँ पर ग्राइंडिंग होती है, स्टोन टूट रहा है, गर्दा निकल रहा है, डस्ट निकल रहा है। ठीक है, मेरी बॉडी जितना हो सकता है, मेरी बॉडी में जितना भी, अ, म, अ, मैकेनिज्म्स हैं वो कॉप अप करने की कोशिश करती हैं, संभालने की सिचुएशन को कोशिश करती हैं, लेकिन कितना ही कर लेंगी भाई। एक समय तो ऐसा आएगा ना जब लंबे समय, इतना साल हो गया, फिर तो इन्फ्लामेशन होगी ही होगी। फिर वो इन्फ्लामेशन ही हुई, फिर भी तुम वहीं पे हो, वहीं हो, वहीं हो, वहीं हो। तो इन्फ्लामेशन के बाद अपने पास अब डैमेज होना स्टार्ट होगा, फाइब्रोसिस होनी स्टार्ट होगी, प्रोलिफरेशन हो जाएगा, जिसकी वजह से सीरियस लंग डैमेज हो जाएगा। तो इस तरीके के लोगों को मास्क पहनने चाहिए ताकि वो डस्ट अंदर ना जाए। तो इसमें कुछ क्वेश्चन आ जाता है, जैसे कुछ लोग सिलिका की ऐसी इंडस्ट्री में जहाँ पर काम करें जहाँ बहुत सिलिका है, तो सिलिकोसिस उनको हो जाता है, किसी को एस्बेस्टोसिस हो जाता है। ये थोड़े बहुत नाम याद कर लेना, सिलिकोसिस, एस्बेस्टोसिस। 2018 में मेरा क्वेश्चन आया था नीट में, सिलिकोसिस। तो सिलिकोसिस सिलिका वाली इंडस्ट्री में काम करने की वजह से, एस्बेस्टोसिस, ये दो नाम याद कर लेना ऑक्यूपेशनल रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के अंदर। अपनी NCERT में इसको मेंशन कर लो। एक सिड्रोसिस भी करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, ठीक है। तो सिलिकोसिस मेंशन कर लेना, सिड्रोसिस मेंशन कर लेना NCERT में, और एस्बेस्टोसिस, एस्बेस्टोसिस। एम्फाइसीमा में अपने पास सरफेस एरिया कम हो जाता है तो ये परमानेंट दिक्कत कर देगा। और ये इसमें अगर साल्ब्यूटामॉल यानी ब्रोंकोडाइलेटर्स मेंशन करना चाहो तो आप कर सकते हो सैल्ब्यूटामॉल। इसी के साथ आपका ये पूरा का पूरा चैप्टर खत्म होता है। आई होप सभी स्टूडेंट्स को ये लेक्चर पसंद आया होगा, सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो गई होगी, ठीक है जी। चलो ओके गाइस, जिसने एनरोल नहीं किया है अभी तक प्लीज़ जाकर एनरोल कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारा उसके बारे में मिल जाएगा, ठीक है। All right guys, thank you so much, bye bye, take care.